हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. तो कैसे हो आप लोग? बहुत अच्छे होंगे। तो बेटा आज आपके बीच मैथमेटिक्स का, यानी आपको टारगेट पॉलिटेक्निक के सीरीज में बेटा मैथ का फिर आपके बीच में बहुत ही ज़बरदस्त लेक्चर लेके आया हूं। इस लेक्चर का नाम है बेटा सुपर्ब हंड्रेड। क्या लिखा हुआ है? सुपर्ब हंड्रेड। यानी सुपर्ब हंड्रेड में आपको आज मैं फिर सेंचुरी लगाने वाला हूं। क्या लगाने वाला हूं? सेंचुरी लगाने वाला हूं बेटा। एक सौ आपके मिसलिसियस टाइप के वीवीआई क्वेश्चंस लेके आया हूं। एक सौ मिसलिसियस आपके वीवीआई क्वेश्चंस लाए गए हैं। लेकिन बेटा आज के इस सेट के लिए बहुत महत्वपूर्ण आपके पास क्या है वो आप समझ जाएंगे, कोई नहीं बताएगा मेरे भाई। आज मैं टर्म्स और ट्रिक का अंबार लगाऊंगा। यानी पहले भी मैंने कल आपको परसों मैंने जो सुपर हंड्रेड लाया था उसमें बेटा सारे क्वेश्चंस को बेसिक कॉन्सेप्ट से तोड़ तोड़ के आपको समझाया था। कल मैंने जो आपको लाया था बेसिक कॉन्सेप्ट को छोड़कर दूसरा तरीका से सॉल्व करके बताया था, और आज जो हमारा तरीका होगा बताने का वो बिल्कुल अलग होगा, तरीका बिल्कुल अलग होगा। आज मैं जितने क्वेश्चन को बताने जा रहा हूं उसका तरीका बेटा बिल्कुल अलग होगा, और ये तरीका आपको जानना हो और सीखना हो तो केवल कोई बता सकता है तो शारदा वाला ही बता सकता है। याद रखिएगा, बिल्कुल याद रखेंगे। तो मेरे भाई बहुत ही जल्दी शुभ आरंभ किया जाए सर। तो बेटा आप सभी बच्चों का आपका अपना प्यारा सा छोटा सा यूट्यूब चैनल Sharda Classes हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता था, है और रहेगा। तो मेरे भाई देखिएगा, नए बच्चे के लिए कुछ चीजें मैं आपको बता दूं। जो नए बच्चे होंगे बेटा सारे बच्चे लाइक कर देंगे, लाइक करके अपने उपस्थिति को दर्ज करवाएंगे, और नए जो भी बच्चे दिखाई दे रहे हैं वो बच्चे बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फटाफट आगे बढ़ते हैं बेटा। लाइव टाइमिंग हमारा क्या है, सुबह के सात बजे आपको केमिस्ट्री का क्लास होता है, दोपहर साढ़े ग्यारह बजे मैथ का क्लास होता है, शाम के सात बजे बेटा फिजिक्स का क्लास होता है। पीडीएफ हो गए, नोट्स हो गए, डीपीपी डेली प्रैक्टिस पेपर हो गया, अब बेटा टेस्ट हो गया। यानी सारे चैप्टर के पीडीएफ जितने भी लेक्चर आपको प्रोवाइड किए जाते हैं उन सभी का पीडीएफ, चैप्टर वाइज आपका notes, DPP daily practice paper हो गया और टेस्ट हो गया। ये सारा का सारा सुविधा हम आपको अपने Telegram channel Sharda classes zero one पर जो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पाया गया है वहां अवेलेबल करवाते हैं, और ये सारे के सारे सुविधाएं बेटा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। नो डाउट, बिल्कुल बेटा एकदम जो मैंने कह दिया, मान लो कह दिया ब्रह्मा का लकीर है। तो बेटा बहुत जल्दी स्टार्ट करते हैं और देखिएगा और आपको सबसे अलग दिखाई देगा। बेटा बहुत सारे सारे टर्म से अलग अलग टाइप का क्वेश्चंस मैं शुरू में लाया हूं। आज मेरी कोशिश है कि कम से कम 10 चैप्टर आपको मैथमेटिक्स का, अलजेब्रा का आपको 5 7 8 चैप्टर पूरा रिवाइज करवा दूं और उसके बाद सभी टाइप के लास्ट में लगभग 30-40 क्वेश्चन सभी टाइप्स के पढ़ लेंगे। 50 से 60 क्वेश्चन में आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन लाया गया है। जैसे पहला क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा मेरे भाई, आज बहुत कुछ अलग चलने वाला है। तो आपके पास क्वेश्चन दिया गया है four plus four plus four और डिवाइडेड बाय क्या दिया है फोर। तो बेटा ये किसका क्वेश्चन है? तो बोर्ड मास का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है? भी बोर्ड मास का क्वेश्चन है। आप ध्यान से देखिएगा ये बोर्ड मास का क्वेश्चन क्या कहता है वो मैं आपको समझाता हूं। पहले समझ लीजिएगा, पहले समझ लीजिएगा जो मैं बताने वाला हूं। तो बेटा सबसे पहले बार ब्रैकेट जो होता है उसका इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद बेटा छोटा ब्रैकेट, उसके बाद मिडिल ब्रैकेट में लगाया जाता है, उसके बाद बड़ा ब्रैकेट में लगाया जाता है, उसके बाद बेटा ऑफ में लगाया जाता है। ऑफ मतलब का होता है, का में लगाया जाता है। अब उसके बाद बेटा यानी भी, बी और ओ का कहानी हो गया, ये इतने कहानी हो गए स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले इसमें लगाएगा, उसके बाद इसमें लगेगा, तीसरा इसमें लगेगा। ध्यान से देखिएगा, जो बच्चे नहीं पढ़े होंगे, वैसे मैं इस चैप्टर को पढ़ा चुका हूं। पांचवा में ये लगेगा, उसके बाद बेटा डिवीजन होगा, इसका उपयोग छठा में करेंगे। डिवीजन के बाद मल्टीप्लिकेशन है, मल्टीप्लिकेशन का उपयोग सातवां में करेंगे। और उसके बाद बेटा एडिशन होगा, आठवां में करेंगे एडिशन का उपयोग। और बेटा आठवां के बाद जो आएगा वो नौवां में बेटा हम किसका करेंगे, तो सब्सट्रैक्शन का उपयोग नाइन्थ में करेंगे, नो डाउट। तो ये पूरा का पूरा कहानी मैंने आपको बता दिया बोर्ड मास का, ऐसे ऐसे। अब यहां पर आपको चुनना है तो एडिशन बेटा लास्ट में है, उससे पहले सब्सट्रैक्शन है यानी डिवीजन है, तो डिवीजन में उपयोग कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप सोचिएगा जैसे मैं सोच के सिखा रहा हूं। Four plus four plus four into ये आपका डिवीजन में था, तो डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन में चेंज कीजिएगा तो वन बाई फोर हो जाएगा, कट के कितना आ जाएगा मेरे भाई वन, यानी फोर प्लस फोर आ प्लस वन बराबर क्या हो जाएगा नाइन। सारे बच्चे बताएंगे भाई क्या बात है, क्या बात है, ऐसे ही जवाब को लाजवाब कहा जाता है। तो बेटा आज आपको पाँच सात आठ चैप्टर मैं पूरा रिवाइज करवा दूंगा, कोई नहीं करवाएगा। और प्लस सात आठ चैप्टर अलजेब्रा का पूरा पोर्शन को खा जाऊंगा, निगल जाऊंगा। और उसके बाद जो बचा हुआ चैप्टर होगा उससे भी मिसलिनियस टाइप का तीस चालीस क्वेश्चन करवाऊंगा, यानी पूरा सिलेबस को आज भी मैं कवर करने जा रहा हूं सुपर हंड्रेड लेक्चर में। आपके पास बेटा अगला क्वेश्चन है, पहला तो बोर्ड मास का था, पाँच सात आठ का क्वेश्चन होगा, पहले इसको खत्म करते हैं। फाइव दिया हुआ है, इंटू में थ्री दिया हुआ है, प्लस फोर दिया हुआ है, उसके बाद डिवीजन है, तो बेटा डिवीजन का रूल पहले लगाते हैं हम लोग, तब मल्टीप्लिकेशन आता है, तो डिवाइड कर दीजिए, कितना आ गया टू आ गया। अब बेटा five into three, five into three plus two, यानी डिवीजन का यहाँ यूज किए, अब मल्टीप्लिकेशन कीजिए तो ये हो गया पंद्रह, आप प्लस दो कितना आ गया सत्रह। फटाफट जवाब दीजिएगा, सारे बच्चे जवाब देंगे भाई, आप बताइए जल्दी जल्दी, आप बताते रहेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन इसको बनाइए, जल्दी जल्दी बताइए।
दोस्तों को शेयर कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए मेरे भाई, मैं इससे मुझसे बेहतर नहीं हो सकता है, ये मैं बार बार कहता हूँ, चाहे कोई भी पढ़ा ले। अभी तो आपको मेरा क्वालिफिकेशन नहीं पता है, इस वजह से आप लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन एक चीज़ बेटा याद रखिएगा, मैं अपने विषय में और अपने संस्थान के विषय में आपको बहुत कुछ बताया जाएगा। इसी मंथ के पंद्रह तारीख के बाद आपको मैं डेट ऑर्गेनाइज करके बताऊंगा। उस दिन बेटा सारे बच्चे उपस्थित रहेंगे, उस दिन सारे बच्चे ऑनलाइन और ऑफलाइन सेक्टर का लगभग सारा बच्चा उपस्थित होगा, तो हमारे पास पचास हज़ार प्लस बच्चे होंगे। सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, नए नए बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फटाफट आगे बढ़ता हूँ, कौन सा ऑप्शन होगा बेटा देखिएगा फटाफट। इसमें क्या है, तो इसमें बेटा जोड़ है, डिवाइड है, मल्टीप्लिकेशन है, एडिशन है और सब्ट्रैक्शन है। तो पहले डिवीजन में लगाऊंगा, तो क्या दिया हुआ है 65, आप प्लस 63 डिवाइडेड बाय 7 दिया हुआ है, और प्लस बेटा यहाँ पर इंटू था, मल्टीप्लिकेशन था, और प्लस में आपको दिए गए हैं 27, अब माइनस में दिया हुआ है 2। तो पहले डिवीजन का तोड़िए तो क्या होगा, सात नमा तिरसठ हो गया। 9 को 25 से गुना कर दीजिए, फर्स्ट स्टेप पे इसको करेंगे, फिर लिखेंगे 25 इंटू नाइन लिखेंगे, आप प्लस 27 माइनस टू लिखेंगे। अब इसको गुना कीजिएगा तो 225 आ जाएगा, गुना का भी हो गया। अब बेटा बता क्या आपके पास 27 माइनस टू। अब क्या कीजिए, पहले जोड़ का कीजिए, लास्ट में घटाव का होता है तो पहले जोड़िए, तो क्या हो जाएगा, तो ये दो सौ बावन हो जाएगा, और लास्ट में बेटा घटाइएगा 250 आएगा। स्टेप बाय स्टेप कीजिएगा, कैलकुलेशन हमेशा स्टेप बाय स्टेप होना चाहिए। कौन सा ऑप्शन आ गया, अब क्या बात है, 250। सारे बच्चे बेटा ऐसे ही बताते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपके पास बेटा क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है, टू दिया हुआ है, माइनस में है, आपको थ्री दिया हुआ है, माइनस में है। अब बेटा आपके पास फोर दिया हुआ है, माइनस में थ्री है, माइनस में टू है। मैंने आपको बोला था कि बेटा जब पूरा पढ़ा लूंगा तो उसके बाद पाँच पाँच सात सात या आठ आठ चैप्टर को एक बार में लेके आऊंगा और पूरा रिवाइज करवाऊंगा। ये दौर बेटा शुरू हो चुका है। जल्दी जल्दी सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, बहुत कम बच्चे का लाइक है, सारे बच्चे लाइक कर देंगे। नए नए बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फटाफट आगे बढ़ता हूं, दोस्तों को शेयर कीजिए। चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए भाई, जल्दी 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 आगे बढ़ेंगे, फटाफट बढ़ेंगे आगे भाई। गर्मी का समय है, बिल्कुल सर ये सब के टू ग्रुप के लिए है। हंड्रेड परसेंट गौरव गोस्वामी बेटा बिल्कुल क्लास कर सकते हैं, उसका भी बहुत सारे लेक्चर पार्टिकुलर भी डाला गया है। रंजीत उपस्थित है, जय पांडे बेटा इसका बताओ, इसका क्या होगा answer, A option B option, क्या बात है। पड़वा महतो ए की ओर जा रहे हैं, यस सर जी आगे बढ़ा जाए, टू होगा। आशुतोष वर्मा का आंसर टू है, पूजा बी की ओर जा रही है, प्रभात सिंह आपके टू की ओर जा रहे हैं, अर्पित, राहुल, कोमल, मोहित, प्रभात बेटा ऐसे ही बढ़ेंगे। देखो सबसे पहले किसका क्रिया होगा, तो इसका क्रिया होगा, यानी ये जो बार दिया हुआ है इसका क्रिया। तो बेटा टू माइनस सबको रहने दो, जैसे है वैसे ही रहने दो, ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, मैंने वहां भी समझाया था। फोर हो गया, इन दोनों को जोड़िएगा तो बेटा थ्री में से क्या घट गया, तो थ्री में से टू गया तो वन बचा, तो फोर माइनस वन कर देंगे, हो गया। अब बेटा आपको क्रिया क्या करना है वो ध्यान से देखिएगा, इसका उसके बाद स्मॉल ब्रैकेट का, तो फोर में से वन घट गया तो थ्री बचा, ये आपको माइनस थ्री है और ये आपको क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, यानी माइनस थ्री नहीं था भाई, सोजे थ्री था ना, यहाँ पर सोजे थ्री था। अब आपका क्या आ गया, तो अगला स्टेप मिडिल ब्रैकेट का है, तो मध्यम कोष्ठ में तीन में से तीन गया जीरो, तो टू माइनस जीरो बराबर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। यानी कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर बेटा ये हो जाएंगे। पहला चैप्टर आपको मैं सिंप्लीफिकेशन बोर्ड मास को रिवाइज करवा रहा हूं। अब बेटा यहाँ पर देखो क्वेश्चन दिया हुआ है minus thirteen plus minus six divided by two, यानी आपका है क्या, तो इसमें दो चीज है, एक आपका दिया हुआ है किसका, तो एक आपका डिवीजन का है, एक आपका एडिशन का है, दो ही नियम इस्तेमाल किया गया है। तो आपका माइनस थर्टीन दिया हुआ है, प्लस बेटा दिया हुआ है माइनस सिक्स डिवाइडेड बाई आपका टू दिया हुआ है, और प्लस में दिया हुआ है माइनस फाइव और divided by minus four multiplication में ये दिया हुआ है। तो पहले डिवीजन का इस्तेमाल कीजिए, इसको इससे काट दीजिए तो आपका माइनस थ्री आ जाएगा। आपके पास आया क्या, माइनस थर्टीन आ गया, प्लस बेटा आपके पास क्या आ गया, माइनस थ्री आ गया, और इसको डिवीजन कर लिए, मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो प्लस में आपका ट्वेंटी आ गया, नो डाउट। अब बेटा सबको जोड़ दीजिए, तो ट्वेंटी इधर दिया हुआ है, सिक्सटीन इधर घर जाएगा, तो बीस में से सोलह चला गया, बचा कितना, तो बीस में से सोलह गया तो बच गया चौदह, यानी कौन सा ऑप्शन होगा, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। एकदम आपका कितना बचेगा भाई, बीस में से सोलह गया तो चार बचेगा ना। चलिए कितना बच गया, चार बच गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपके पास है, अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, फटाफट आंसर बताओ भाई, जल्दी जल्दी बताओ। मैं सारे चैप्टर को पढ़ा रखा हूं एक एक करके, जो बच्चा नहीं पढ़े हैं वो बेटा तुरंत जाइए और एक एक चैप्टर को रिवाइज कीजिए। चलिए फटाफट सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, नए नए बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक एक चीज बेटा तोड़ तोड़ के आज समझाऊंगा, आपके बीच रखा गया है। बेटा पहले इस क्वेश्चन को तोड़ लो, पहले आपका ब्रैकेट वाला है, सबको तोड़ ताड़ के हटा दो। ये फाइव वन बाई फोर लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ है, फाइव वन बाई फोर लिखा हुआ है, ये बेटा लिखा गया है थ्री वन बाई एट लिखा गया है, और यहाँ पर डिवाइड है तो डिवाइडेड बाई दिया गया है वन वन बाई फोर दिया गया है, और माइनस में वन वन बाई फोर दिया गया है, वन वन बाई फोर दिया गया है। ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं फटाफट, लेकिन यहाँ पर घटेगा तो नहीं इधर, तो पहले आपको डिवीजन का क्रिया करना होगा। इसको पहले तोड़ लीजिए, क्या होगा, पंचों का बीस आ एक, इक्कीस बट्टा चार हो गया, प्लस बेटा आठ त्रिक चौबीस एक पच्चीस बट्टा आठ हो गया, और इसको करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर वन जा four one five by four, into में बदल दीजिए तो फाइव बाई फोर, तो फोर बाई क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। इसको किसका क्रिया पहले कर लेते हैं, और ये बेटा फाइव बाई फोर ही रहेगा। अब फाइव से काट दीजिए, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, फोर टू जा एट, आपके पास आ क्या गया तो ट्वेंटी वन बाई फोर आ गया, और नीचे बेटा ये क्या आ गया तो फाइव बाई टू आ गया, ठीक है, और माइनस में फाइव बाई फोर हो गया। अब आप एडिशन सब्ट्रैक्शन एक साथ भी कर सकते हैं, तो डायरेक्ट मैंने एलसीएम इसका फोर ले लिया, फोर लेने के बाद क्या आएगा तो ये बेटा ट्वेंटी वन आ जाएगा, फोर ये आपका टेन आ जाएगा, और इधर आपको फाइव आ जाएगा, यानी थर्टी वन माइनस फाइव बट्टा फोर आ गया, यानी ट्वेंटी सिक्स बट्टा फोर आ गया। ट्वेंटी सिक्स बट्टा फोर भाग दीजिएगा तो कितना आएगा, भाग दीजिएगा चार से, तो चार छक चौबीस आ जाएगा, आ, चार छक चौबीस यानी ट्वेंटी फाइव आएगा कि ट्वेंटी सिक्स आएगा। ध्यान से देखो भाई, यहाँ कहीं गलती तो है। आठ आपका दिया हुआ पंचों का बीस है एक इक्कीस, यानी कौन सा ऑप्शन आएगा भाई, छः दूनी बारह एक तेरह बट्टा, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है भाई, ठीक है ठीक है ठीक है, एकदम तेरह हो गया दो हो गया, यानी आपका सिक्स वन बाई टू आ गया, सिक्स वन बाई टू कौन सा ऑप्शन आ गया, तो बेटा बी ऑप्शन आ गया सिक्स वन बाई टू। चलिए हम लोग अभी तक एकदम तेजी से चलेंगे बेटा, ये प्रैक्टिस का क्वेश्चन है आपके लिए लाया हूँ, पाँच छः चैप्टर पहले मैं रिवाइज करवाऊंगा। परसेंटेज हो गया, एवरेज हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शनल हो गया, प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट हो गया, सिंप्लीफिकेशन बोर्ड मास हो गया, ये सब चैप्टर आज पूरा रिवाइज करवा दूंगा। और उसके बाद पूरा चैप्टर जो बचा हुआ है पूरे किताब से भी क्वेश्चन तीस चालीस लास्ट में बताऊंगा, तो याद रखिएगा शुरू से लास्ट तक बने रहेंगे तो सब चीज़ आपके दिमाग में जाएगा। बेटा इसको भी तोड़ दीजिए, सारे बच्चे बेटा एक बार लाइक कर देंगे, फटाफट लाइक कीजिएगा। एक बार मैं दस सेकेंड का समय दे रहा हूं, बहुत सारे बच्चे, डेढ़ सौ बच्चे हमारे पास हैं, लेकिन लाइक बेटा सत्तर अस्सी दिखाई दे रहा है, सारे बच्चे लाइक कर देंगे, एक बार फटाफट लाइक कीजिएगा। और नए जो भी बच्चे हैं जहां लाल लाल जल रहा है वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फटाफट कीजिएगा। और एक चीज़ और याद रखिएगा, शाम में फटाफट में आना नहीं भूलिएगा, आज फिर पाँच सौ क्वेश्चन चलेगा, बिल्कुल अलग क्वेश्चन होगा। परसों का क्वेश्चन अलग था, कल का अलग था। आप पाँच सौ क्वेश्चन कहीं पढ़ने जाइएगा तो सात आठ घंटा समय लेगा, उतना बेहतर तरीका से नहीं तोड़ के समझाएगा जितना मैं तोड़ तोड़ के समझा देता हूं। एकदम किताब के लाइन बाय लाइन से क्वेश्चन बना के पूरा चैप्टर का रिवीजन करवा रहा हूं फटाफट में। तो पूरा थ्योरी अगर रिवाइज करना हो तो मेरा फटाफट देखना नहीं भूलिएगा। बेटा क्या गया, तो पाँच आपका दिया हुआ है, फाइव वन बाई सेवन दिया हुआ है, और बेटा वन फाइव बाई सेवन दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपको दिया हुआ है का, ये क्या दिया हुआ है का, का का क्रिया चारों ब्रैकेट के बाद होता है, यानी चार गो ब्रैकेट और बारह ब्रैकेट के बाद होता है, यानी टू वन बाई आपका थ्री दिया हुआ है। अब इसको तोड़िए तो सात पचे पैंतीस आ एक छत्तीस बट्टा सात हो गया, यहाँ बेटा सात इकाई सात आ पाँच बारह बट्टा सात हो गया। आ का दिया हुआ है तो का का क्रिया करेंगे तो गुना हो जाएगा, तीन दूनी छः एक सात बाई तीन हो जाएगा, सात बाई तीन हो जाएगा, सात से सात गया और ये चार बार में कट गया, तो आपके पास बचा क्या, तो छत्तीस बट्टा सात आप प्लस बेटा चार बच गया, तो क्या हो गया, तो छत्तीस हो गया और प्लस सात चौका अट्ठाईस, अब बटा क्या हो गया, सात हो गया, बटा क्या हो गया, सात हो गया, नो डाउट। अब इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आठ छः चौदह हो गया, तीन दो पाँच एक छः हो गया, अब बट्टा सात हो गया, सात से लीजिए भाग दीजिएगा, कितना आएगा, जल्दी जल्दी दो, तो क्वेश्चन यही था, कहीं गुना भाग तो गलती नहीं किए हैं। दिया हुआ था सात पाँच एक बट्टा सात दिया हुआ है, पाँच सत्ते पैंतीस एक छत्तीस बाई सात, प्लस में दिया हुआ है सात पाँच बारह बाई सात, कट गया, फोर आ गया, यहाँ तक सही था, सेवन थ्री टू जा six one seven by three ठीक था, इतना था, इतना इतना आ गया सात, तो सात से देंगे भाग तो सात नमा तिरसठ नाइन वन बाई सेवन आ जाएगा। नाइन वन बाई सेवन कहीं दिखाई दे रहा है, नाइन वन बाई सेवन आपको सात इकाई सात दो नौ बट्टा सात आना चाहिए भाई। देखो कहाँ गलती है, एक मिनट मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ भाई, हो सकता है क्वेश्चन ही आपका मिस्टेक हो, अधिकांश में यही होता है कि क्वेश्चन आपका मिस्टेक होता है।
अच्छा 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 अच्छा, एक बात यहाँ पर बेटा मिस्टेक था, मिस्टेक आपको ये सही है, यहाँ पर डिवीजन का सिंबल है, यहाँ पर किसका सिंबल है, डिवीजन का सिंबल है। तो डिवीजन का सिंबल जहाँ है, पहले क्वेश्चन को सही कर देता हूँ भाई। यहाँ पर डिवाइड का सिंबल था, मैं कलर चेंज करके सही करता हूँ, दिखाई देगा। यहाँ पर डिवीजन का सिंबल था, यहाँ पर डिवीजन का सिंबल था। जब बेटा ये डिवीजन का सिंबल था तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसको हटाइए इस सबको, वो सब सही है, ऊपर वाला डिवीजन का सिंबल था, मैं इसको चेंज कर देता हूँ भाई, फटाफट हो गया। अब इसको जैसे ही चेंज कीजिएगा तो मल्टीप्लिकेशन में ये आपका फोर वन बाई फोर हो जाएगा, कट जाएगा, फोर नाइन जा हो जाएगा, ये नाइन बाई सेवन आ गया, इसका मतलब वन टू बाई सेवन हो जाएगा। One two by seven is your correct answer, one two by seven is your correct answer, यानी कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बेटा सी हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फटाफट, यहां तक समझ में आया कि नहीं आया, सारे बच्चे एक बार बताएंगे भाई, एक बार ईमानदारी से बताइए समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। इससे बेहतर आपको नहीं कॉन्सेप्ट मिलेगा भाई, मैं बार बार कहता हूँ। 500 क्वेश्चन बेटा शाम में पढ़ाता हूँ, एक को कोई 100 क्वेश्चन अभी दिखाता हूँ, 600 क्वेश्चन और 100 प्लस क्वेश्चन सुबह में लेके आता हूँ। 700 से 800 क्वेश्चन ये पर डे मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ। मेरा टारगेट है कि आपका, मैंने टारगेट बनाया था दो दिन पहले कि आपको एक सप्ताह के अंदर 5000 क्वेश्चन आपको करके दूंगा, ताकि 5000 क्वेश्चन में 150, 190 जो भी पूछेगा मैक्सिमम क्वेश्चन वहीं से टकराएगा। याद रखिएगा, कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है, भटकते हैं तो अपना समय आप खुद बर्बाद कर रहे हैं, वहां पर मेरी जवाबदेही नहीं होगी। रिजल्ट बेहतर आपको करना है तो बेटा मैं जो बताता हूं उतना ही करो। वन बाई टू है और प्लस बेटा दिया हुआ है यहाँ थ्री बाई फोर दिया हुआ है और प्लस में आपको दिया हुआ है टू बाई थ्री दिया हुआ है, और उसके बाद तो कुछ है नहीं, शायद मैं देख लूँ कहीं होगा तो आगे गलती हो जाएगा भाई, आगे गलती हो जाएगा। इसके बाद क्या था, तो one by two, three by four, two by three और बट्टा में वन बाई टू दिया हुआ है, भाग में थ्री बाई फोर है। यहाँ पर बट्टा में वन बाई टू दिया हुआ है और भाग में बेटा थ्री बाई फोर दिया हुआ है, तब दिया हुआ है, ऐसा क्वेश्चन था। तो यहाँ पर बट्टा में वन बाई टू दिया हुआ है, भाग में आपका थ्री बाई फोर दिया हुआ है जो छूटा हुआ था। उसके बाद लिखा गया है का में टू बाई थ्री लिखा गया है। ऐसा आपको क्वेश्चन है, ऐसा ही क्वेश्चन है आपका। ऑप्शन बताइएगा, क्या बात है, गलती ऑप्शन है आप लोग जो बता रहे हैं, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। नए नए बहुत सारे बच्चे हैं भाई, दिखाई दे रहा है, जल्दी जल्दी मारो मेरे भाई, क्या घबराता है। सामने खड़ा इंसान आपको दिखाई दे रहा होगा। अब बेटा इसमें सबसे पहले किसका क्रिया होगा, तो का का क्रिया होगा। तो का मतलब गुना हो गया, इसको काट दो, दो दूनी चार हो गया और तीन से तीन कट गया, आपके पास ये आ गया। अब ऊपर वाला को ऊपर वाला से सॉल्व कर दो भाई, इसका पूरा का एक कहानी, तो चार दूनी आठ त्रिक चौबीस, यानी दो चार, इसका एलसीएम हो जाएगा बारह। ऊपर में क्या आ जाएगा, दो छक बारह, तो यहाँ छः हो जाएगा, चार तिहाई बारह हो जाएगा, तो तीन तिहाई नौ हो जाएगा, तीन चौक बारह होगा तो चार दूनी क्या हो जाएगा, तीन चौक बारह तो चार दूनी आठ हो जाएगा। नीचे में बेटा आपका क्या दिया हुआ है, वन बाई टू, ऐसे ही रहने दो। और यहाँ आपका डिवाइड में था तो डिवाइड में आपका क्या दिया हुआ है, तो डिवाइड में आपका यहाँ वन बाई टू है, ऐसे ही रहने दो बस फटाफट।
एक एक स्टेप। अब देखिएगा नौ छः पंद्रह आठ तेईस क्या हो जाएगा, पंद्रह आठ आपका कितना आ जाएगा, तेईस आ जाएगा। डिवाइड नहीं है भाई, one by two, three by four और two by three, one by two, three by four और टू बाई थ्री दिया हुआ है, one by two, four by three. अच्छा अच्छा देखो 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 भाई देखो, फिर गलती आ गया, फिर गलती आ गया, एक मिनट आओ, क्वेश्चन में मिसप्रिंट है भाई, क्वेश्चन में मिसप्रिंट है, ये जोड़ घटा गुना भाग में बड़ी मिसप्रिंट है। डिवाइड दिया हुआ था, ऊपर में डिवाइड दिया हुआ है मेरे भाई, थोड़ा सा रुकिएगा, थोड़ा सा रुकिएगा, यहाँ पर डिवीजन है, यहाँ पर डिवीजन है। वैसे क्वेश्चन हमारे लिए बहुत आसान हो गया। तो यहाँ पर डिवीजन का सिंबल था, क्या है, वन बाई टू दिया हुआ है, डिवाइड में दिया हुआ है आपका थ्री बाई फोर दिया हुआ है, और फिर डिवाइड में दिया गया है टू बाई थ्री दिया हुआ है, और बट्टा में दिया हुआ है वन बाई टू, और फिर डिवाइड में दिया है थ्री बाई फोर, और तब दिया है का में क्या, तो का में दिया है टू बाई थ्री। ऐसा क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन था। अब देखिएगा, अब तो आसान हो गया बेटा, वन बाई टू है, इसको मल्टीप्लाई में चेंज कीजिएगा तो फोर बाई थ्री हो जाएगा, और इसको मल्टीप्लाई में चेंज कीजिएगा तो थ्री बाई टू हो जाएगा। ऊपर वाला को मैंने वैसे तोड़ दिया, आसान हो गया कैलकुलेशन हमारे लिए। और बेटा ये डिवाइड वाला है तो रहने दो, थ्री बाई फोर ही रहने दो, और गुना कर दो तो इसका टू बाई थ्री हो जाएगा। मैंने बहुत स्टेप को एक ही साथ कर लिया, दो दूजा हो गया, तीन से तीन कट गया, अब ये तीन से तीन कट गया, ये इससे कट गया, सारा कटिए गया। ये टू कहाँ चला जाएगा तो ऊपर चला जाएगा, ये टू आपका ऊपर चला गया, और इंटू में कीजिएगा तो ये टू भी ऊपर चला जाएगा, तो टू गुने टू बराबर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। एक ही लाइन में बन गया। क्वेश्चन में मिस्टेक था, वो लेंदी जा रहा था, ये बेटा आसान है। समझ में आया कि नहीं आया? डिवाइड था बेटा, डिवाइड को गुना में चेंज किए तो देखिएगा यहाँ गुना में चेंज किए तो फोर ऊपर गया, थ्री नीचे आया, फिर इसको गुना में चेंज किए तो थ्री ऊपर गया, टू नीचे आया। और फिर ये जो था तो यहाँ पर इसको गुना कर दिए किससे, तो टू बाई थ्री से, तो ये थ्री थ्री कट गया, टू टू जा फोर, फिर गुना में किए तो नीचे वाला टू ऊपर चला गया, ऊपर में कट के सब वन आ गया, ये टू ऊपर गया, इधर भी टू ऊपर गया, तो टू इंटू टू आपका फोर हो गया। समझ में आया कि नहीं आया? सारे बच्चे बताइए बेटा। हाँ चलिए, ऐसे जवाब आने चाहिए। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या दिया है, गौर से देखिएगा। क्वेश्चन दिया हुआ है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, one one by two, one minus one by two, उसके बाद दिया हुआ है one minus one by three दिया हुआ है, इंटू में है one minus one by four दिया हुआ है, और इंटू में है one minus one by five दिया हुआ है, और आपके गुना में है डॉट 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 गुना में one minus one by ten दिया हुआ है। अब इसको बनाना है, इसको कैसे बनाइएगा जरा दिमाग लगाइए, फटाफट दिमाग लगाइएगा। सारे बच्चे दिमाग लगाना शुरू करेंगे कि इसको बनाएंगे कैसे मेरे भाई, फटाफट बनाइएगा, फटाफट कोशिश कीजिए भाई, कोशिश करने वाले ही कामयाब होते हैं, याद रखेंगे। कोशिश सबको करना है, बाद बाकी तो नहीं होगा तो उसके लिए मैं हूं ही।
अब बेटा एक में से आधा घटाइएगा तो आधा बच जाएगा, फिर इसको घटाइए, थ्री में से वन गया तो ये टू बाई थ्री हो गया, सब गुना में हो जाएगा, ब्रैकेट हटेगा, ये क्या हो जाएगा तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, इसको गुना कीजिएगा तो फोर बाई फाइव आ जाएगा, इसको गुना कीजिएगा तो फिर फाइव बाई क्या आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। नीचे देखो one by two, two by three, three by four, four by five, five by six, उसके बाद सिक्स बाई सेवन आ गया, सेवन बाई एट आ जाएगा, एट बाई नाइन आ जाएगा और नाइन बाई टेन आ जाएगा। सब यही कट कुट के आ जाएगा, टोटल का टोटल ये आ जाएगा। अब जो कटने वाला है फटाफट उड़ा दो, दो से दो गायब, तीन से तीन गायब, चार से चार गायब, पाँच से पाँच, छः से छः, सात सात, आठ आठ, नौ नौ, कट गया। बचा क्या, बचा क्या, एक बटा दस आंसर आ गया मेरे भाई। आया कि नहीं आया? कितना आसान क्वेश्चन था, कितना आसान क्वेश्चन था बताओ तो। अगला चैप्टर बेटा आएगा जस्ट इसके बाद, इसके एक दो क्वेश्चन और होंगे और उसके बाद मैं अगला चैप्टर स्टार्ट करूंगा आपको। फटाफट अगला चैप्टर इसके बाद स्टार्ट होगा। पाँच सात चैप्टर तो आज रिवीजन करवा ही दूंगा। चलिए अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, छोड़ा नहीं है मैंने क्वेश्चन को, एक एक टाइप का, जितने टाइप का आपको पढ़ना है सब क्वेश्चन को मैं एक एक करके उठा लिया हूँ। One plus one by two दिया हुआ है यहाँ बेटा, one minus one by two दिया हुआ है, फिर one plus one by three दिया हुआ है, फिर one minus one by three दिया हुआ है, one plus one by four दिया हुआ है, one minus one by four दिया हुआ है। बस इसी का मान निकालना है। फटाफट सॉल्व कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिए भाई, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नए नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, नहीं कर रहे हैं, और सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, नहीं कर रहे हैं, ये गलती बात है भाई। जल्दी जल्दी कीजिएगा, दोस्तों को शेयर करो भाई, इससे बेहतर नहीं मिलेगा। जोड़िएगा क्या आएगा, थ्री बाई टू आ गया, इसको घटाइएगा क्या आएगा, वन बाई टू आ गया। ऐसे बनाएंगे या कैसे बनाएंगे आप लोग सोचिए, इससे भी बन जाएगा और भी बहुत सारे तरीका है हमारे पास, उससे भी बन जाएगा। तो मेरे ख्याल से तो बहुत आसान दिख रहा है, बहुत सिंपल था, ऐसे ही बना दीजिए, बहुत सिंपल है। अब बेटा ये क्या हो जाएगा, थ्री में one, three one by three में जोड़िएगा तो ये फोर बटा थ्री आ जाएगा, फिर गुना में क्या आ जाएगा तो टू बटा थ्री आ जाएगा, फिर गुना में क्या आ जाएगा तो फाइव बटा फोर आ जाएगा, फिर गुना में क्या आएगा तो फोर में से वन गया यानी क्या थ्री बटा फोर आ जाएगा। जो कटने वाला है उसको उड़ाओ, फटाफट उड़ाओ तो दो दूनी चार, चार से चार गायब हो गया। उसके बाद आपको क्या दिया हुआ है भाई, तीन दिया हुआ है, यहाँ एगो तीन है, इस तीन से इस तीन को उड़ा दो, इधर वाला पूरा साफ हो गया तीन गो टर्म। इधर वाला देखते हैं कौन कौन साफ होगा, ये तीन से तीन गायब हो गया, आ ये दो से दो बार में ही कट गया, यानी क्या बचा तो पाँच बटा आठ बच गया, क्या बचा फाइव बाई एट। कौन सा ऑप्शन हो गया तो ऑप्शन नंबर बी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है, आहा क्या बात है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ है, पहले वन दिया हुआ है, फिर दिया हुआ है बेटा वन बाई वन गुने टू दिया हुआ है। फिर आपको कलर चेंज कर देता हूँ, कलर चेंज कर देता हूँ, वन बाई दिया हुआ है one into टू इंटू फोर दिया है, आप फिर प्लस में one by one into two into four into eight, यानी डबल डबल कर दिया गया है। आप फिर प्लस में दिया हुआ है one by one into two into four into eight into sixteen दिया गया है। यही आपका क्वेश्चन है, यही आपका क्वेश्चन है। फटाफट जवाब दीजिएगा, इसका क्या आंसर होगा। वन दिया हुआ है बेटा, वन बाई यहाँ क्या लिख सकते हैं, कुछ नहीं है तो वन बाई वन लिख सकते हैं। आप प्लस वन बाई वन गुने टू, वन का दुगुना टू हो गया, फिर वन बाई वन गुने टू गुने फोर, टू का दुगुना, फिर वन बाई टू गुने फोर गुने एट, आप फिर वन बाई इतना दिया हुआ है। फटाफट जल्दी जल्दी बताइएगा कैसे सॉल्व करेंगे। बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सर कैसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो मैं आपको अभी जो समझाने वाला हूँ वो बिल्कुल आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर। अरविंद कुमार मिश्रा, क्या बात है भाई। दीपक पांडे सर, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए भाई, आगे बढ़ा जाए। मैं बार बार कहता हूँ रैंकर्स आपको यही मिलेगा, मैं बार बार कहता हूँ आप धैर्य रखिए, पैसेंस बना के रखिए। चार हजार क्वेश्चन कोई भी पढ़ाने वाला जो पॉलिटेक्निक पढ़ाता होगा, भर दिन पाँच सात टीचर मिलके पढ़ा ले, चार हजार एक हजार क्वेश्चन भी आपको भर दिन में नहीं कर पा करवा पाएगा। मैं आपको पर डे करवाता हूँ, पर डे ये एक दिन की कहानी नहीं, लगातार करवा रहा हूँ। इस सेशन में देख लीजिएगा तो सबसे ज़्यादा यूट्यूब पर अपलोड करने वाला कंटेंट मैं हूँगा। सब चीज़ फिर से पढ़ाया हूँ, टोटल चैप्टर पढ़ा दिया हूँ। सर दूसरा टाइप का करवाइए। हाँ अब बस खत्म होने वाला बेटा, ये टाइप खत्म होगा तब तो। अब देखो बेटा, इस पूरा कैल्शियम लीजिएगा तो आपको क्या आएगा, तो वन गुने टू गुने इस पूरा कैल्शियम निकालिएगा, ये वन को छांट दीजिए, अलग कर दीजिए, और इधर वाले टर्म का यहाँ से पूरा एलसीएम लीजिएगा तो वन गुने टू गुने थ्री, टू गुने फोर गुने एट गुने सिक्सटीन आ जाएगा। ये पूरा कैल्शियम यही आ जाएगा। अरे दो चार आठ का एलसीएम क्या होता है, दो चार आठ क्या होगा, आठ होगा, जो सबसे बड़ा संख्या होगा वही आएगा क्या। और सेम टर्म में दिया हुआ है, टू के मल्टीपल में सब है, तो टू के मल्टीपल में दो दिया हुआ है, चार दिया हुआ है, छः आठ दस सौ तक, तो सबसे बड़ा संख्या उसका लघुत्तम हो जाता है। चलिए अब यहाँ पर वन टू दिया हुआ था तो बचा क्या, फोर एट और सिक्सटीन, तो यहाँ पर लिख दीजिए फोर गुने एट गुने सिक्सटीन यहाँ पर आ गया। यहाँ वन टू फोर था तो वन टू फोर छोड़ के लिखेंगे तो बचेगा क्या, तो आठ गुने सोलह यहाँ बच जाएगा। वन से लेके एट तक है दिया हुआ तो यहाँ पर सोलह बच जाएगा और यहाँ पर बेटा वन बच जाएगा। ये टर्म आपको इसमें आ गया। अब फटाफट आपको सॉल्व कर देना है। यहाँ पर वन दिया हुआ है, अब इसको बेटा गुना कर दो, गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, दस सौ चौबीस आएगा। गुना करने के बाद आपको दस सौ चौबीस आएगा, तो मैं इसको गुना कर देता हूँ, तो यहाँ पर गुना करने के बाद टेन ट्वेंटी फोर आ जाएगा। अब बेटा इसको गुना कीजिएगा तो आठ चौक सोलह, आठ चौक बत्तीस, पाँच सौ बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पाँच सौ बारह। इसको गुना करेंगे तो सोलह अट्ठे अट्ठाईस से एक सौ अट्ठाईस, और इसको गुना करेंगे तो बेटा सोलह आ जाएगा। बात खत्म हो गया। अब आपके पास क्या आया, तो उधर दस सौ चौबीस चला गया, तो दस सौ चौबीस इधर आ गया। आप प्लस में बेटा इन तीनों को जोड़ दीजिए तो छः आठ छः चौदह दो सोलह ये आ गया। उसके बाद दो आ एक का दो तीन आ एक चार आ एक पाँच ये हो गया। अब इसके बाद पाँच आ एक छः आ एक सात हो गया, यानी सात सौ छप्पन आ गया और दस सौ चौबीस आ गया। अब आपको क्या करना है, दोनों को जोड़ के भाग दे देना है। दोनों को जोड़ के भाग दीजिएगा तो आपके पास कितना आएगा, तो फटाफट इतना क्या करोगे, इतना मत करो, मैं आपका एक तरीका बता देता हूँ, क्योंकि उसमें दिया हुआ है छः सौ सत्तावन करके दिया हुआ है। मैं एक तरीका बताता हूँ, इतना मत करो, इतना करोगे आंसर उस टर्म में है तो बेटा वन को छोड़ दो आप, प्लस इधर आ जाएगा छः सौ सत्तावन आप बट्टा दस सौ चौबीस आ जाएगा, और इसको लिख सकते हो वन छः सौ सत्तावन आप बट्टा दस सौ चौबीस आराम से लिख सकते हैं आप लोग। तो कौन सा आंसर हो जाएगा, तो आंसर बेटा ये हो जाएगा। फटाफट क्या है देखो, वन वन बाई टू को ऐसे भी लिख सकते हैं one plus one by two, कहीं दिया हुआ है ए बी बाई सी अगर दिया हुआ है तो इसको बेटा A plus B by C लिखा जा सकता है, आराम से लिख सकते हैं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। A B by C mixed fraction में दिया हुआ है ए बी बाई सी, तो बेटा A plus B by C लिख सकते हैं। वन वन बाई टू दिया हुआ है तो one plus one by two डेढ़ आएगा, थ्री बाई टू डेढ़ आ जाएगा काट के, ठीक है। चलिए दोस्तों को शेयर कीजिए भाई फटाफट। अगला क्वेश्चन आप लोग बताइएगा, आप लोग बताइएगा। मैं सब टाइप का क्वेश्चन करवा रहा हूं, सारे चैप्टर से आपको 10 से 15 क्वेश्चन लिए हैं, तो 15 पचे पचहत्तर इधर हो गया, 40 उधर होगा, एक सौ सवा सौ क्वेश्चन होंगे। लेकिन बेटा एक घंटा में, यानी आधा घंटा, एक घंटा 10 से 15 मिनट में पूरा करवा दूंगा, पूरा करवा दूंगा। रामाकांत वर्मा, नए जो भी बच्चे हैं वो बेटा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हाँ चलिए चलिए जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं भाई, जल्दी जल्दी आगे बढ़ा जाए। बेटा आपके पास क्वेश्चन क्या दिया हुआ है ध्यान से देखिएगा। अब देखिए 2.6 दिया हुआ है, 2.6 ये दोनों को एक साथ ले लीजिए। यहाँ पर दिया हुआ है 2 गुने 2.4 आ गुने क्या दिया हुआ है आपका, यहाँ पर क्या था भाई, आ, 2.4 इंटू टू पॉइंट फोर बट डिवाइड। हाँ आप देखिए यहाँ पर ये आपका एक साथ दिया हुआ है माइनस में, और ये बेटा बट्टा में दिया हुआ है और नीचे ये, यानी ये आपका क्या दिया है 2.6 आ गुने 2.6 दिया है, आ माइनस में 2.4 आ इंटू टू पॉइंट फोर दिया है, और बट्टा में क्या दिया है तो 2.6 आ प्लस टू पॉइंट आपका फोर दिया हुआ है। ऐसे क्वेश्चंस को क्या करेंगे तो दिमाग लगाएंगे। देखिए इधर से क्या हो जाएगा, ये दोनों मिलेगा तो बेटा 2.6 का क्या हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, 2.6 का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब माइनस में इन दोनों को गुना कीजिएगा तो 2.4 का होल स्क्वायर हो जाएगा, और बट्टा में क्या है तो 2.6 आ प्लस 2.4 है, तो A square minus B square क्या होता है तो ए प्लस बी होगा, 2.6 प्लस 2.4 हो जाएगा, और माइनस में क्या हो जाएगा 2.6 माइनस 2.4 हो जाएगा। A A square minus B square, A plus B A minus B. अब यहाँ 2.6 प्लस 2.4 हो गया। अब बेटा ये पार्ट इससे गायब हो गया, दोनों को जोड़ दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। कहीं दिया हुआ है कितना आ जाएगा, तो दोनों को जोड़िएगा तो 5 आएगा, यानी दो दो चार, हाँ घटा रहा है ना, वो घटाना है, रुक जाओ एक सेकेंड, घटाना है तो क्या आएगा, तो जीरो पॉइंट बेटा टू आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू आ जाएगा। है कहीं दिया हुआ? बिल्कुल था बी ऑप्शन में। समझ में आया कि नहीं आया, एक बार बताइएगा। सारे बच्चे बेटा जवाब देंगे। मैंने पंद्रह क्वेश्चंस आपको करवा दिया है और आप लोग जवाब दीजिएगा, समझ में आया कि नहीं आया। और पंद्रह क्वेश्चन सबसे बड़ी चीज है बेटा, अठारह मिनट में पंद्रह क्वेश्चन किए हैं, कम बड़ी चीज नहीं है। सॉल्यूशन के साथ आपने भी जवाब दिया है, मैंने भी जवाब सुना है, बीच में लाइक सब्सक्राइब सब चला है, फिर भी पंद्रह मिनट में अठारह मिनट में पंद्रह क्वेश्चन कम बड़ी चीज नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या दिया हुआ है। 2.3 का होल क्यू दिया गया है, माइनस में आपको दिया गया है, ये भी क्वेश्चन में एरर है शायद, आपका जीरो पॉइंट होगा, जीरो पॉइंट आपका जीरो टू सेवन होगा, ये दिया हुआ है। और बट्टा में आपको दिया गया है 2.3 का होल क्यू, माइनस में दिया हुआ है जीरो पॉइंट सिक्स नाइन और प्लस में दिया हुआ है बेटा जीरो पॉइंट यहाँ पर जीरो नाइन दिया हुआ है। फटाफट ये समझिएगा। अब बेटा आपको सोचना होगा, दिमाग तो लगाना होगा, भगवान ने दिमाग दिया क्यों है, सोचने समझने के लिए, तो इसका उपयोग तो करेंगे, जब जरूरत होगा तो जरूर उपयोग करना चाहिए, नो डाउट के नहीं करना चाहिए। तो बेटा इसका उपयोग कीजिए मेरे तरह, मैं बताता हूँ। देखिए ए क्यू दिया हुआ है, इसको बी क्यू में तोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा, A cube minus B cube का फॉर्मूला हो जाएगा ए माइनस बी हो जाएगा, A square plus B square और माइनस ए बी हो जाएगा, ये फॉर्मूला हो जाएगा। तो अब इसको अगर हम बी क्यू में तोड़े तो ये पूरा टर्म आपका किस में बदल जाएगा, तो जीरो पॉइंट थ्री का होल क्यू हो जाएगा। तो A cube minus B cube हो गया, तो यहाँ पर लिखेंगे तो two point three A minus B, two point three minus zero point three आपका ये आ जाएगा। इधर आप कीजिएगा तो टू पॉइंट थ्री का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, टू पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखते हैं 2.3 का होल स्क्वायर और माइनस ए बी, इसको इससे गुना कीजिए, 2.3 को 0.3 से गुना कीजिएगा तो 0 पॉइंट आपका सिक्स नाइन आ जाएगा, प्लस बी स्क्वायर 0.3 का होल स्क्वायर कीजिएगा तो 0 पॉइंट आपके जीरो नाइन आ जाएंगे, ठीक है। और नीचे वाले टर्म को उतार दीजिए जो दिया गया था, 2.3 का होल स्क्वायर दिया गया है, माइनस में 0.69 है और प्लस में बेटा 0.09 दिया गया है। अब आपको क्या करना है, तो ये पूरा का पूरा टर्म इससे कट जाएगा, आपको बच क्या जाएगा तो दो, कहीं दिया हुआ है आंसर, हाँ क्या था, 2.3 माइनस 2.3 दिया हुआ था ना, माइनस में कितना दिया हुआ है तो 0.3 दिया हुआ है। अच्छा 2.3 में से 0 पॉइंट आपको 3 घटाना था, तो आंसर क्या आ रहा है भाई, दो आ रहा है आंसर। ऊपर क्या दिया हुआ, अच्छा ऊपर प्लस में था ना, यहाँ बेटा ये आपका प्लस में था, मैं यहाँ गलती कर दिया था, यहाँ प्लस होगा, यहाँ प्लस होगा, ये तो माइनस ठीक है, यहाँ प्लस कर देंगे, जोड़ दीजिएगा तो टू पॉइंट आपका सिक्स आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी आ जाएंगे। Option number C be your correct option. Option C आपका क्या है, 110% करेक्ट ऑप्शन था। तो चलिए एक दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और होगा हमारे पास। अब बेटा इस क्वेश्चन को देखो, सब टाइप का क्वेश्चन दे दिया हूं। 2.6 गुने 2.6 क्या आ जाएगा, तो 2.6 का होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिएगा आपको माइनस में 2.4 गुने 2.4, अब क्या आ जाएगा, तो माइनस में 2.4 का होल स्क्वायर आ जाएगा, और बट्टा में क्या दिया हुआ है, 2.6 माइनस में 2.4 दिया हुआ है, तब A square plus B square यानी 2.6 आप प्लस आपका 2.4 हो जाएगा। यहाँ पर मेरे भाई 2.6 माइनस 2.4 हो जाएगा, और बट्टा में क्या दिया हुआ है, तो 2.6 अब माइनस 2.4 है, तो माइनस वाला उड़ गया, प्लस वाला जोड़ दीजिएगा, छः चार दस यानी पाँच आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर बी आ जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी आ जाएंगे। कुछ देर समझिएगा, इसका पार्ट पूरा मैं खत्म कर लेता हूं। 11.2 11.2 आपका दिया हुआ है, तो 11.2 को 11.2 से गुना कीजिए तो 11.2 का होल स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब यहाँ देखिए 8.8.8 को गुना कीजिए तो बेटा यहाँ पर प्लस में लिख देता हूँ 8.8 का होल स्क्वायर हो गया, और प्लस में बेटा ये दोनों दिया हुआ है तो प्लस में लिखिए टू इलेवन पॉइंट टू आ into eleven point two into eight point eight. अब देखिएगा तो ये आपका किस फॉर्म में आ गया, तो ये बेटा फॉर्म में आ गया, किस फॉर्म में, A square plus B square आप प्लस टू ए बी के फॉर्म में आ गया। किस में आ गया, टू ए बी के फॉर्म में। ये जो मैं बेटा तरीका भी पढ़ा रहा हूं अभी यही फॉर्म में और ऐसे ही पढ़ाता हूं जेई के बैच में, मैं जेई के बैच में ऐसे ही, तो आप लोग को तो यहाँ मैं तोड़ तोड़ के सिखा देता हूँ, वहाँ नहीं सिखाता हूँ। वहाँ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि वहाँ पर मैं, लेकिन यह है कि बातें कम बनाता हूँ, बातें बहुत कम बनाता हूँ, एकदम टू the point, और बच्चे भी लगातार बने रहते हैं। 500 700 जितना भी बच्चा हमारे सब्सक्राइब बच्चे हैं, सब्सक्रिप्शन वाले बच्चे हैं, वो सारे कंटिन्यू जुड़ेंगे टाइमली, कहीं का बैच हो कुछ भी हो, लेकिन हमारे टाइम में अगर फिजिक्स पढ़ाने गया, केमिस्ट्री लेके गया, तो वहाँ अलग टाइप का उसका सिलेबस है, उसी चीज़ को लेके जाता हूँ। लेकिन 4 घंटा रात में तुम लोग को पढ़ाने के बाद 1 घंटा उसका हम क्लास दिए थे, 1 घंटा तुम लोग के पढ़ाने के बाद पढ़ाए थे, यानी 9:30 बजे तुम लोग को छोड़े थे, दस सवा दस में पढ़ाना शुरू किए, 11:30 बजे तक पढ़ाए हैं उसको हम। आ सब पढ़ा है, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ा है। गार्जियन भी बोलते हैं कौन पढ़ाना है, तो शारदा वाले जाके पढ़ो भाई, पढ़ते रहो। तो आपका क्या हो गया, तो ए स्क्वायर, ये क्या हो गया बेटा, ये पूरा टर्म आ गया, तो ये आपका ए स्क्वायर, ये आपका क्या आ गया, ए स्क्वायर हो गया, ये आपके बी स्क्वायर हो गए, और इस सब को तोड़िएगा तो ये बेटा टू ए बी के फॉर्म में आ गया, सब में प्लस दिया हुआ है। तो A square plus B square plus two A B क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी 11.2 आप प्लस 8.8 का होल स्क्वायर हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यही तो होता है, ठीक है। अब यहाँ दोनों को जोड़ दीजिएगा, आठ दो दस हो गया, ग्यारह आठ बीस एक इक्कीस, इक्कीस का स्क्वायर क्या होगा, चार सौ इकतालीस, क्या होगा, चार सौ इकतालीस, कहीं दिया हुआ है, अरे भाई अरे इक्कीस है, माइनस में था क्या, अब देख लो यहाँ पर कुछ ना कुछ लोचा तो होगा भाई। 11.2 आएगा, हाँ भैया जोड़ गलती किए हैं, 20 है, 20 आएगा, जोड़ ही गलती किया हुआ है, ये सब मिस्टेक है, तो बेटा 400 हो गया। कौन सा ऑप्शन हो गया, 400 हो गया। बारह दशमलव बार ग्यारह दशमलव दो को आठ दशमलव आठ से। एक चीज याद रखेंगे, इसी मंथ में, इसी मंथ में आप लोग देखेंगे, मैं बेटा एक आपको छोटा सा फंक्शन करने जा रहा हूं आपके यूट्यूब चैनल का या बहुत सारे फंक्शन के भी, मतलब समझिए कि आपको आपके संस्थान जहां से आप पढ़ रहे हैं वहां आपको एक समय आएगा दस पंद्रह के बाद जब हमारे सारे फैकल्टी एक साथ यहां होंगे और आपको मैं सब फैकल्टी का दर्शन करवाऊंगा, तो आप लोग को समझ में आएगा कि जहां मैं क्लास कर रहा हूं वो भी एक बड़ी संस्था है और जहां से इतना कुछ सर कैसे फ्री में प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो सारे फैकल्टी फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, मैथ के सारे टीचर्स के टीम हमारे होंगे और सबके विषय में मैं आपको बताऊंगा, परिचित करवाऊंगा और आने वाले समय में क्या सब आपको दिया जाएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कॉलेज जाएंगे, उनकी भी आवश्यकता होगी, बहुत के भाई बहन होंगे, बहुत सारा मैं चीज़ मतलब सोचो ना कि ज्ञान का गंगा और ऑफर का गंगा बहाऊंगा इसी मंथ में पंद्रह तारीख के बाद। कौन डेट होगा वो आपको बता दिया जाएगा। सारे बच्चे उस दिन बने रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको उस दिन मैं बताने जा रहा हूं। बेटा अगला क्वेश्चन है eight point eight into eight point eight, यहां पर कर दीजिए जीरो पॉइंट एट एट। बेटा पीडीएफ आपको मिलेगा, पीडीएफ और नोट्स ये सब हमारे Telegram चैनल पर मिलेगा। सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, नए नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। फटाफट बढ़िएगा, इस चैप्टर को मैं जल्दी खत्म कर दूं ताकि दूसरा चैप्टर का कहानी स्टार्ट हो। तो zero point eight into zero point eight इसका स्क्वायर हो गया, जीरो पॉइंट सिक्स एट दिया हुआ है तो ये इसका गुना कर दीजिए, तो इसको गुना कीजिएगा तो प्लस में आएगा जीरो पॉइंट सिक्स एट का क्या हो जाएगा तो होल स्क्वायर हो जाएगा। अब बेटा माइनस में दिया हुआ है तो माइनस में टू इंटू ए बी यानी जीरो पॉइंट एट एट और गुने में क्या दिया हुआ है तो जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स दिया हुआ है। अब बट्टा में आपको क्या दिया है तो जीरो पॉइंट आपका एट एट और माइनस में और माइनस में सिक्स पॉइंट एट होगा। गलती किया है यहाँ पर भी, थोड़ा सा तो गलती मुझे दिखाई दे रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स एट होना चाहिए, टाइपिंग मिस्टेक लग रहा है मुझे, मैं एक बार चेक कर लेता हूं भाई। गलती बनाने से बेहतर है कि मैं इसको सही कर दूं। बिल्कुल मिस्टेक है, एकदम मिस्टेक है, वो तो देखने से पता चल रहा था। जीरो पॉइंट आपका सिक्स एट हो जाएगा। ऊपर में देखो A square plus B square plus two गुने ए गुने बी, तो क्या हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, क्या हो जाएगा ए माइनस बी का, A square plus B square minus two A B, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी जीरो पॉइंट एट एट और माइनस जीरो पॉइंट सिक्स एट का होल स्क्वायर आ जाएगा। और बट्टा में क्या आएगा भाई तो जीरो पॉइंट एट एट में से माइनस कर देंगे जीरो पॉइंट सिक्स एट, तो एगो है तो एगो स्क्वायर वाला तो इससे कट गया, बचा क्या तो जीरो पॉइंट आपका टू जीरो हो गया। जीरो पॉइंट टू कहीं दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा था। तो चलिए आपका खत्म हो गया। किसका कहानी खत्म हुआ तो पहला जो अलजेब्रा का आपका सिंप्लीफिकेशन पार्ट था लगभग पूरा कहानी खत्म कर दी। याद करो मैंने जब सिंप्लीफिकेशन पढ़ाया था तो डेढ़ घंटा का लेक्चर दिया था, आज उसी चीज को मैं 30 से 35 मिनट में खत्म किया हूं। आपके एग्जाम आते आते 10 मिनट पे लाके छोड़ दूंगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन बेटा प्रतिशत का है, परसेंटेज उठाया गया है। 35 का कितना प्रतिशत 14 होता है, पैंतीस का कितना प्रतिशत चौदह होता है, यही पूछा गया है। तो मान लेते हैं एक्स परसेंट जो होगा, एक्स परसेंट किसका, पैंतीस का एक्स परसेंट चौदह होता है, क्या हो जाएगा, तो एक्स आ बट्टा हंड्रेड आ गुने पैंतीस बराबर कितना हो जाएगा भाई, चौदह हो जाएगा। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो चौदह आ गुने हंड्रेड आ बता क्या हो जाएगा, पैंतीस, काटो सात दूनी चौदह, सात पचे पैंतीस, पाँच से काटो बीस, यानी कितना, तो चालीस परसेंट। ऐसे भी समझो, ऐसे भी समझो, कहता है पैंतीस का कितना परसेंट चौदह होगा, पैंतीस का कितना परसेंट चौदह होगा, तो पैंतीस आपका दिया हुआ है बेटा, तो कितना परसेंट, तो चालीस परसेंट, कितना परसेंट, चालीस परसेंट आपका चौदह होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आपके पास क्या है, तीन का दस परसेंट कितना होगा, तो बेटा तीन आ का मतलब क्या गुना, का मतलब क्या गुना, कितना परसेंट, तो दस, दस परसेंट, तो परसेंटेज हटाइए, सौ से भाग दे दीजिए, तो क्या हो जाएगा, आ तीस आ बट्टा सौ हो जाएगा, ये तो इससे गायब हो गया, जीरो पॉइंट थ्री होगा, यानी तीन का दस परसेंट क्या हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा। तीन का दस परसेंट क्या होगा, जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा, नो डाउट। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है तो सारे बच्चे बताएंगे। बेटा दोस्तों को शेयर कीजिए, मैं बार बार कहता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, लास्ट में मैं पूरा सम्मिलित चैप्टर का लाया हूँ, यह भी दूसरा चैप्टर रिवाइज करवा रहा हूँ। अगला के देखिएगा, दशमलव में व्यय करने पर 200 परसेंट क्या होगा। बेटा इसको दशमलव में तोड़ना है, किसमें तोड़ना है, दशमलव में। तो दशमलव में तोड़ना है तो दशमलव में परसेंटेज को हटाना होगा, तो परसेंटेज हटाने के लिए क्या करते हैं, 100 से भाग दे देते हैं। अब परसेंटेज लाने के लिए क्या करते हैं, 100 से गुना कर देते हैं। तो बेटा इसको 100 से भाग दे दीजिए, दो शून्य गायब हो गया, बचा क्या, तो टू, यानी कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपके पास निम्नलिखित में से इतना के बराबर है, इतना के बराबर कौन होगा वही आपसे पूछा गया है। तो बेटा यहाँ परसेंटेज नहीं दिया हुआ है। पहला क्वेश्चन देखो, यहाँ परसेंटेज दिया हुआ था, परसेंटेज हटा के पूछ रहा था क्या करेंगे, तो परसेंटेज हटाने के लिए मैंने क्या किया, सौ से भाग दे दिया। यहाँ पर परसेंटेज नहीं दिया हुआ है, आंसर परसेंटेज में है, तो परसेंटेज को लाना है, तो परसेंटेज लाने के लिए क्या करना होगा, सौ से गुना करना होगा। तो बेटा फटाफट गुना कर दो, जीरो पॉइंट सिक्स थ्री फाइव है और गुने हंड्रेड कर दीजिएगा तो परसेंटेज आपका आ जाएगा। अब इस डेसिमल को उड़ाइएगा, नीचे में क्या आ जाएगा, तो एक हज़ार आ जाएगा। दो शून्य गायब कर दीजिएगा तो sixty three point five percent क्या दिया हुआ है, sixty three point five percent. कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी होगा। देखिएगा एकदम प्रत्येक क्वेश्चन में दस दस सेकेंड भी नहीं लगा रहा हूं, ये सब आपका कमाल देखने को मिलेगा, ये शारदा का कमाल है। देखिएगा कुछ आगे तो बढ़ने दीजिए। यदि राम की आय श्याम की आय का 20 परसेंट कम है, राम का आय श्याम की आय का 20 परसेंट कम दिया हुआ है, तो कहता है श्याम की आय राम की आय का कितना प्रतिशत अधिक होगा। तो इसके लिए बेटा मैं टर्म्स और ट्रिक भी आपको बताया हूं। पहले ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताइए, फिर मैं आपको सिखाता हूं कि राम का और श्याम का आय में क्या परिवर्तन होगा। फटाफट बताइएगा, सारे बच्चे बताएंगे भाई, सभी को बताना है, इसमें से कोई बच्चे वंचित नहीं होने चाहिए। राम और श्याम का आय में कोई बच्चे वंचित नहीं होने चाहिए। आपको जैसे बनाना है वैसे जरूर बनाइए, लेकिन जरूर बताइए कितना परसेंट होगा। मैं पहले बेसिक तरीका ही सिखा दूंगा।
बीस परसेंट होगा। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। अरे भाई दिया हुआ यदि राम का आय श्याम की आय से 20% कम है, तो मान लेता हूं बेटा श्याम का आय मान लेता हूं कितना है, 100 रुपया है। श्याम का आय 100 रुपया है। नए जो भी बच्चे आए, आईपीएस लवर, अरे भाई तू तो बहुत दिन से क्लास कर रहे हो यार, आईपीएस लवर मैन, आप तो बहुत दिन से क्लास कर रहे हैं, आईपीएस आपको हम ही बनाए और हम ही को भूल गए, दोबारा पढ़ने आ गए भाई। चलिए <laughs> क्या कहता है भाई, आगे बढ़ा जाए। मिशन रैंक वन, क्या बात है मिशन मैन, मैं तो पहले से रैंक वन रैंक वन और ऐसे चिल्ला रहा था कि टारगेट हमारा है रैंक वन, अब रैंक वन वाले बच्चे आ रहे हैं। अब बेटा देखिए श्याम का आय दिया हुआ है कितना, 100, तो राम का आय इससे कितना कम है भाई, तो 20% कम है, तो राम का आय कितना होगा, तो 100 में से 20 को घटा दीजिएगा, यानी कितना हो जाएगा, तो 80 रुपया राम का आय हो जाएगा। वाह क्या बात है, एकदम सही बात है भाई, हो गया, ये हो गया। तो कहता है श्याम की आय से राम का आय कितना कम होगा, तो श्याम का आय 100 रुपया और राम का आय कितना हो गया, 80 रुपया। अब आपसे पूछा गया है क्वेश्चन, क्या पूछा गया है, देखिए आप सभी बच्चे कहाँ गलती करते हैं, आज मैं आपको समझाने जा रहा हूं। बहुत बुड़बक है तुम लोग, बहुत बुड़बक है। समझो कि किसके कंपेरिजन में कह रहा है, आधा अधूरा सुनता है और आधा अधूरा में भागने लगता है। क्वेश्चन को पहले समझो, मैं बार बार कहता हूं। अब देखो क्या कह रहा है, राम का आय ये हो गया, तो कहता है श्याम की आय, किसका आय, श्याम की आय राम की आय से कितना प्रतिशत अधिक होगा। तो श्याम का आय जो है वो 100 दिया हुआ है, राम के आय से कितना अधिक होगा वही पूछा गया है। तो श्याम का आय मान लेते हैं कि कितना अधिक है, तो एक्स अधिक है। कितना अधिक है, तो मान लेते हैं कि राम का श्याम का आय कितना अधिक है, तो बेटा एक्स अधिक है, तो कितना प्रतिशत पूछ रहा है वही आपको। तो राम की आय 80 रुपया है और श्याम का कितना है, तो 100 है। तो बेटा यहाँ पर कितना अधिक है, तो 20 रुपया ना अधिक है। तो राम का श्याम का आय जो है वो श्याम का आय, श्याम का आय क्या है, श्याम का आय बेटा क्या है, तो 20 रुपया अधिक है। किससे, राम से अधिक है। किससे अधिक है, राम से। राम से 20 रुपया अधिक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब 20 रुपया अधिक है किसका, तो श्याम का आय। आ, किससे, देखो श्याम का आय पूछ रहा है, लेकिन किसके कंपैरिजन में पूछ रहा है, तो राम के कंपैरिजन में। तो राम का आय कितना है, 80 रुपया। तो यहाँ पर क्या डालेंगे, 80 रुपया। गधो देख लो भाई, मेरे भाई देखो यहाँ, यहाँ देखो, यानी श्याम का आय जो अधिक है वो राम के तुलना में कितना है, तो राम का तो अस्सी रुपया है रे, अस्सी रुपया कमाता है, बीस रुपया वो ज्यादा है, तो अस्सी रुपया का कितना परसेंट, पच्चीस परसेंट बीस रुपया होगा नहीं, तो बीस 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 बीस, चार को बीस जोड़ेंगे तो अस्सी पुर जाएगा, तो पच्चीस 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 पच्चीस, एक सौ परसेंट हो गया ना। तो कितना होगा, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर ये पूछता श्याम का आय राम से कितना अधिक है, तो श्याम का आय बीस अधिक है और राम का टोटल कितना है, तो अस्सी है। तो श्याम का आय जो अधिक है राम के तुलना में, और इतना परसेंटेज यही पूछ रहा था, आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो मेरे भाई कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है।
आ गया होगा तो सोने पर सुहागा है, यानी क्या पच्चीस परसेंट। आया समझ में कि नहीं आया? सारे बच्चे बताएंगे, अब समझ में आया होगा। फटाफट मार देता है उल्टा सीधा एक समान, वहां उससे हंड्रेड से पूछ रहा था, नहीं दोनों में अंतर था। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपके पास क्या दिया हुआ है, यदि वस्तुनिष्ठ वस्तुनिष्ठ अंक गणित दीर्घदर्शन का मूल संस्करण तीन परसेंट तथा तृतीय संस्करण बीस परसेंट बढ़ाया जाता है तो कुल बढ़ोतरी कितना का होगा? बता दो भाई, ये सब तो बहुत आसान क्वेश्चन है, बताओ क्या कहता है। यदि वस्तुनिष्ठ अंकगणित, अंकगणित का वस्तु ऑब्जेक्टिव अंकगणित का किताब है, ठीक है, और कहता है कि उसका मूल दुर्गस यानी द्वितीय एडिशन जो आता है, पहले जो उसका फर्स्ट एडिशन आया, ठीक है, और द्वितीय एडिशन यानी सेकेंड बार बुक को जो एडिट करके लाया गया तो दस परसेंट बढ़ा दिया, और फिर उसके बाद तीसरा एडिशन जो आया उसी बुक का परिवर्तन करके तीसरा एडिशन जब लाया तो बेटा बीस परसेंट बढ़ा दिया, यानी फर्स्ट एडिशन में एक्स था, दूसरा एडिशन में क्या किया, एक्स में दस परसेंट एक्स का जोड़ दिया और बढ़ा दिया, और तीसरा एडिशन में क्या किया कि एक्स में आपको फिर कितना बढ़ा दिया तो बीस परसेंट बेटा बढ़ा दिया, बीस परसेंट बढ़ा दिया। तो आपसे पूछा गया है कि टोटल बढ़ोतरी कितना का होगा, वही आपको बताना है। जल्दी बताइएगा, सारे बच्चे जवाब देंगे, सोच समझ के जवाब दीजिएगा, अपने मन से कुछ नहीं जवाब दीजिएगा भाई, अपने मन से जवाब दीजिएगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, बड़ी दुख भरी कहानी हो जाएगी, और दुख भरी कहानी से मैं बचते रहता हूँ, एकदम दुख भरी कहानी नहीं होना चाहिए। देखते हैं कितने बच्चे जवाब देते हैं, और चैनल को बहुत सारे बच्चे सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो ये बेटा दुख भरी कहानी तो ये भी है। हाँ बत्तीस, आ क्या बात है, एकदम दिल खुश कर दिया यार, एकदम ऐसे ही तो मैं जानना चाहता था। देखो देख लो देख लो, ये बात जो लिखा गया है ये यहाँ तक तो सही है, लेकिन यहाँ पर बेटा x plus दस परसेंट, यहाँ पर छोड़ो इसको, इसको मैं अभी घेर देता हूँ, क्वेश्चन समझाने के लिए लिखा था, अब ध्यान से समझिएगा, इसको मैं एक लाइन में बता देता हूँ। बेटा एक सौ रुपया था, मान लो कि एक सौ रुपया पहले था, आप फिर क्या किया दस परसेंट बढ़ा दिया, तो एक सौ का दस परसेंट बढ़ गया तो दस रुपया बढ़ गया, एक सौ आप प्लस दस कितना, तो एक सौ का, एक सौ का दस रुपया बढ़ा दिए तो कितना हो गया भाई, एक सौ दस हो गया, यानी द्वितीय एडिशन में एक सौ दस हो गया। आप फिर क्या किया बीस परसेंट बढ़ा दिया, किसका, तो इसका बीस परसेंट बढ़ गया, तो एक सौ दस है और इसका बीस परसेंट बढ़ाइएगा तो बीस बटा एक सौ आ गुने हो जाएगा एक सौ दस, ये इसका बीस परसेंट बढ़ गया तो टोटल कितना हो गया भाई, तो एक सौ बत्तीस हो गया। पहले कितना था तो एक सौ था, बाद में कितना हो गया एक सौ बत्तीस, तो कितना बढ़ गया तो बत्तीस परसेंट बढ़ गया, यानी बत्तीस रुपया बढ़ गया तो बत्तीस परसेंट बढ़ गया, सौ में बत्तीस बढ़िएगा तो बत्तीस प्रतिशत हो गया। चलिए हो गया बात खत्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है, यदि चीनी का मूल्य, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, चीनी का मूल्य पंद्रह रुपये प्रति किलो है, तो पहले चीनी का मूल्य में 20 परसेंट वृद्धि किया जाता है, ठीक है। चीनी का मूल्य बेटा पंद्रह रुपये किलो है, अभी तो पैंतालीस रुपये किलो है, ठीक है। तो कहता है कि 20 परसेंट पहले वृद्धि किया जाता है और फिर 20 परसेंट घटा दिया जाता है, यानी पहले वृद्धि किया और फिर 20 परसेंट घटा दिया, तो वो दुकानदार को बड़ी नुकसान होगा। मैंने एक कपड़िया का कहानी सुनाया था तुम लोग को। बेटा मान लो क्या होगा, जैसे ध्यान से सुनो, हमारी बातों को ध्यान से सुनो जो मैं समझाता हूँ। बेटा सौ रुपया में आप कोई सामान खरीदे, ठीक है, और सौ रुपया में आप क्या किया कि 20 परसेंट आप बढ़ा दिए। किसका? सौ रुपया में 20 परसेंट बढ़ा रहे हैं, तो सौ रुपया का 20 परसेंट कितना हो गया, 20 रुपया बढ़ा दिए, तो 120 रुपया बेटा आपका दाम हो गया, ठीक है। अब आपको बेचना है तो यहाँ पर 120 लिखे हुए हैं। दुकानदार सोचा कि मैंने 20 परसेंट बढ़ाया था, 20 परसेंट घटा भी देंगे तो मेरा कोई नुकसान नहीं होने वाला है। अब क्या करेंगे, यहाँ से आप 20 परसेंट घटा देंगे, तो 20 परसेंट किसका घटाइएगा, 120 का, और 120 का 20 परसेंट कितना हो जाएगा, तो 24 रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 24 रुपया। अब इसमें से 24 रुपया आप घटा दिए तो छियानवे रुपया में आपको सामान बेचना पड़ा। कितना में बेचना पड़ा, 96 में आपको सामान बेचना पड़ा। आप खरीदे में कितना थे, तो खरीदे थे 100 रुपया में, बेच कितना में रहे हैं, तो छियानवे रुपया में। 4 रुपया जेबी से गल रहा है। मेहनत तो अलग गया, बॉल बिजली पंखा रेंट अलग गया, स्टाफ का खर्च अलग गया, और उसको बैठा के जो पानी पिलाया कस्टमर को वो भी अलग गया, और जीत के चला गया। क्या समझ में आया? यहाँ गौर से देखो, 100 था, 20 परसेंट बढ़ाया तो आपको इसको नुकसान हो गया। कितना परसेंट का नुकसान हो गया रे भाई? देखो था छियानवे है, 100 था और छियानवे में बेच रहा है, तो छियानवे यहाँ से घट गया तो 4 हो गया, तो कितना, चार बट्टा सौ आ गुने हंड्रेड। देख लो, आपको हम वो क्वेश्चन तो हम बाद में देखेंगे, चार परसेंट का नुकसान होगा। कितना होगा, चार परसेंट का। है दिल, है दिल कि नहीं दिल है? चार परसेंट नुकसान में चला गया। मैंने तो क्वेश्चन भी नहीं पढ़ा था, वो दुकानदार का कहानी याद आ गया, मैं उसी कहानी से आपको समझा दिया। चार परसेंट आ गया कि नहीं आया, समझ में आया? तो बेटा ये नहीं देखेंगे कि क्या बढ़ रहा है, बढ़ने के साथ ये भी देखेंगे कि किस किसका हम कितना परसेंट बढ़ा रहे हैं। तो यहाँ बेटा हम बढ़ा तो रहे थे, लेकिन बढ़ा किसका रहे थे, तो पंद्रह रुपया था, यानी जो आपका कॉस्ट प्राइस था सौ का, यहाँ पर बेटा हम क्या कर रहे थे कि सौ का बीस परसेंट बढ़ा रहे थे, तो सौ का बीस परसेंट बीस से बढ़ रहा था, और यहाँ पर हम घटा तो बीस परसेंट रहे हैं, लेकिन किसका बीस परसेंट घटा रहे हैं भाई, वो आपको जानना जरूरी है। तो घटा रहे थे एक सौ बीस का बीस परसेंट घटा रहे थे, तो ये तो ज़्यादा अमाउंट हो जाएगा ना भाई। एक सौ का बीस परसेंट आप पाँच सौ का बीस परसेंट अंतर नहीं है। सौ का बीस परसेंट कितना होगा, बीस रुपया, पाँच सौ का बीस परसेंट होगा एक सौ रुपया। अब कहेगा कि ये भाई ऐसा करो ना, हम सौ का बीस परसेंट देते हैं तुमको फ्री में, तुम पाँच सौ का बीस परसेंट हमको वापस कर देना। देखता है अस्सी परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा भाई, बीस को देगा सौ को जेबी में रखेगा। क्या कमाल का युग है भाई। आगे बढ़ा जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है यदि चाय के मूल्य में 20 परसेंट की बढ़ोतरी करने पर बिक्री 25 परसेंट कम हो जाती है। बेटा सीधी सी बात है, मूल्य बढ़ाओगे तो बिक्री घट जाएगा। अब कहता है कि चाय का मूल्य 20 परसेंट बढ़ा दिया गया तो बिक्री 25 परसेंट कम हो गया। तो कहता है कि आय में प्रतिशत वृद्धि या कमी कितना हो जाएगा, उसको नुकसान होगा कि फायदा होगा वही बताना है। जल्दी जल्दी बताइएगा भाई, 20 परसेंट बढ़ाया गया है और 20 परसेंट घटाया गया है। चाय के मूल्य में 20 परसेंट बढ़ोतरी है और बेटा फिर आपको 20 परसेंट क्या कर दिया गया है, घटा दिया गया है। अरे क्या बात होगा, जल्दी करो ना, जल्दी करो ना, क्या सोच रहा है, कमी होगा कि नुकसान होगा? चाय के मूल्य में 20 परसेंट बढ़ाकर 25 परसेंट आपको कम गया है। क्या कम गया है? कस्टमर कम गया है भाई, 25 परसेंट बिक्री उसका रुक गया। क्या होगा? 10 परसेंट। बारे बा क्या बात है, एकदम सही जवाब। बता दे कि छोड़ दे, बताओ एक बार, सब बताओ भाई, बता दे कि छोड़ दे, बताओ जल्दी बताओ। सारे बच्चे बताएंगे, नए नए बच्चे बेटा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे नहीं कर रहे हैं। पाँच सात ऐसे बच्चे मुझे दिखाई दे रहे हैं, अभी लगभग 190 बच्चा है, लेकिन 190 बच्चा में मैं देख पा रहा हूँ पाँच सात आठ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वो फटाफट बटन दबाइएगा। आप बताइए, बता दे या छोड़ दे? अच्छा प्रॉफिट, हाँ सही बात है, हाँ बताओ ना, क्या बढ़ा, बता दे या छोड़ दे? चलो छोड़ देते हैं, बहुत क्वेश्चन तो बताए हैं, तुम लोग बना लेना भाई, छोटा क्वेश्चन है। क्या कहता है, यदि चीनी का मूल्य, चीनी का मूल्य 25 परसेंट वृद्धि करने पर खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए जिससे खर्च अपरिवर्तित रहे, ये क्वेश्चन मैं बता दूंगा। कहता है चीनी का मूल्य बेटा बढ़ गया है, आपके पास मान लो एक सौ रुपया है, ठीक है, आ एक सौ बीस रुपया आपके पास है, और जो सामान एक सौ बीस रुपया में आता था वो सामान बेटा अब आपको जो 100 में आता था वो 120 में आता है, तो आपको कम करना होगा ना। देखिए आप क्वेश्चन को ऐसे समझिए जैसे मैं समझाता हूँ। बेटा मान लो कि पहले आप 100 रुपया में कुछ लाते थे, मान लो, मान लो ध्यान से समझो, क्वेश्चन दिया हुआ है, 100 रुपया में पहले आप एक केजी मान लो चीनी लाते थे, क्या लाते थे? एक किलो चीनी 100 रुपया में लाते थे, ठीक है, ये पहले की घटना थी। अब चीनी का दाम हो गया है 120 रुपया। चीनी का दाम क्या है? ये चीनी तब लाते थे जब आपका चीनी एक सौ रुपया प्रति केजी था तब, ठीक है। अब आपको एक सौ रुपया में ही आपको चीनी लाना है, ठीक है। कितना केजी लाइएगा जब चीनी का दाम बेटा एक सौ बीस रुपया प्रति केजी हो जाएगा, एक सौ बीस रुपया प्रति केजी हो जाएगा। सोचो, मैं जो बता रहा हूं उस पर सोचो। एक सौ रुपया पहले लिए एक किलो चीनी आता था, कब? जब एक किलो चीनी एक सौ रुपया में था। अब चीनी बेटा कितना हो गया है? तो एक सौ बीस रुपये किलो हो गया है। आपको इक्कीस सौ रुपया है तो कितना देगा दुकानदार भाई, कितना देगा? तो पहले एक सौ बीस रुपया में आपको एक किलो चीनी अभी दे रहा है, ठीक है। और आपके पास कितना है? तो एक रुपया में देगा एक बट्टा एक सौ बीस के जी देगा, तो आपके पास सौ रुपया है तो सौ रुपया में कितना देगा? सौ बट्टा एक सौ बीस के जी आपको दे देगा, यानी पाँच बटा छः, पाँच बटा छः, तो पाँच बटा छः आपको दे देगा। तो पहले आपका कितना आता था?
तो पहले आपका एक के जी लाते थे, अब आपको पाँच बाई छः आ रहा है, तो कितना कम आपको आ रहा है, तो वन में से फाइव बाई सिक्स को घटा दीजिएगा, ये वन बाई सिक्स, यानी क्या, तो बेटा आपको यहाँ पर फाइव बाई सिक्स के जी ही चीनी आएगा, ठीक है, पाँच बट्टा छः किलो आएगा। और कमी कितना का हो जाएगा, तो आपको चीनी में घट कितना कम आपको लाना होगा, तो one minus five by six, यानी एक बट्टा एक किलो का एक बट्टा छः हिस्सा आपको कम करके देगा। दुकानदार क्या कहेगा, इतना कम करके देगा, तब ये जाके हो सकता है, नहीं तो आपको नहीं हो सकता है। तो किए क्या, चीनी का रेट बढ़ गया तो वजन हम कमा दिए, तो पैसा एक सौ में पहले एक किलो आता था, अब एक सौ में आप क्या है, एक सौ में एक बट्टा छः आपका कम गया है, किलो में इतना आपको कमी हो गया। तो पूछा जा रहा है आपसे कि इसमें कितना क्या होगा, वही आपको बताना है। तो फटाफट आप निकाल के दिखाइए कितना होगा, तो मैं यहाँ से भी सॉल्व कर सकता हूँ। कमी कितना का आया, तो एक बट्टा छः का कमी आया, एक बट्टा छः का कमी आया। आपको परसेंटेज पूछ रहा है कितना में बेटा, तो एक सौ बीस में। कितना में पूछ रहा है, तो एक सौ बीस में पूछ रहा है, तो बट्टा में क्या हो जाएगा, तो एक सौ बीस हो जाएगा। परसेंटेज है ना एक सौ बीस में ना, एक मिनट एक मिनट यहीं से निकाल देता हूँ। इतना आ गुने कितना, तो एक सौ बीस, तो कितना हो जाएगा भाई, छः दूनी बारह, बीस परसेंट का उसको क्या करना होगा, बीस परसेंट घट गया। कितना घट गया, तो बीस परसेंट बेटा घट गया। कितना घट गया, बीस परसेंट उसको घटाना पड़ा, बीस परसेंट उसको घटाना पड़ा, ठीक है। कितना घट गया, बीस परसेंट उसको घटा के देना पड़ा। चलिए अब बीस परसेंट कैसे आया, देखो यहाँ पर एक सौ बीस रुपया है, एक बटा छः हिस्सा घट गया है, तो एक सौ बीस का एक बटा छः हिस्सा घटाइएगा तो कितना होगा, तो बीस परसेंट आपको घटता हुआ नजर आएगा। चलिए ऐसे क्वेश्चन को समझिएगा, क्या दिया हुआ है उसको भूल जाओ, अपने सब चीज समझ में आएगा। जैसे मैं समझाता हूँ एक एक चीज बेटा देहाती भाषा में जैसे यूज होता है वैसे तोड़ तोड़ के आपको दिखाता हूँ। तो नए नए बच्चे बेटा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बहुत कम बच्चे ने सब्सक्रिप्शन को आज हैंडल किया है। आगे किया जाए, किसी ग्राहक को एक मोटरसाइकिल जिसका अंकित मूल्य बेटा चालीस हज़ार है, मोटरसाइकिल पर मार्क प्राइस दिया हुआ है, अंकित मूल्य यानी मार्क प्राइस जो मार्क किया हुआ रहता है वो आपको कितना दिया गया है, तो चालीस हजार रुपया दिया गया है। ऐसे फर्राटेदार पढ़ाऊंगा मैं बेटा, कहीं कोई कमजोर नहीं है। और आपको करता है कि खरीदने के लिए उसको चवालीस हज़ार देना पड़ता है। बाहर बुड़बक, बाहर बुड़बक, देखो चालीस हज़ार रुपया मोटरसाइकिल का कीमत है, आप जब खरीदने जाइएगा ना तो आपको <laughs> कितना रुपया में वो देगा पता है, आपको उसको खरीदने के लिए आपको कॉस्ट प्राइस चौवालीस हज़ार आठ सौ रुपया देना होगा। अब पूछेगा ये कहाँ से आ गया, तो बेटा बीजेपी लेके आया है। कौन लेके आया है, ये बीजेपी लेके आया है। मोदी जी हमारे लिए लेके आए हैं, हमारे लिए मोदी जी तोहफा ही तोहफा लेके आते हैं, क्योंकि पाँच किलो बीस किलो का अनाज दो पर महीना आपको खिलाते हैं, तो आपको समझ में आना चाहिए मेरे भाई। चालीस हज़ार ये जो आपका दिया गया है, तो चालीस हज़ार मोटरसाइकिल है और चौवालीस हज़ार आठ सौ रुपया लिया जा रहा है। इसका मतलब आपको यहाँ पर जो अड़तालीस सौ रुपया ज़्यादा लिया गया है, या आपका जीएसटी हो गए, ये टैक्स हो गए, वो टैक्स हो गए, वो टैक्स हो गए, तो ये सारे टैक्स है, यह आपका भारत सरकार का कर है जो आपको देना होगा। कहता है मोटरसाइकिल पर बिक्री कर का दर कितना होगा, तो भाई बेटा कर कितना आ गया, कर कितना आ गया? तो चौवालीस से चौवालीस आठ सौ में से घटा दीजिएगा, चालीस हज़ार को घटा दीजिएगा तो बेटा कितना आ जाएगा? तो अड़तालीस सौ रुपया आपको कर देना पड़ा। कितना देना पड़ा? अड़तालीस सौ रुपया। अड़तालीस सौ रुपया दे कितना में रहे हैं? तो चालीस हज़ार में दे रहे हैं। अड़तालीस सौ आप कितना में दे रहे हैं? तो बेटा चालीस सौ के समान में अड़तालीस सौ आप भर रहे हैं। तो प्रतिशत निकाल दीजिएगा, चालीस हज़ार के समान में अड़तालीस सौ रुपया आपको भरना पड़ रहा है। चार गो शून्य, चार गो शून्य कट गया, यानी बारह परसेंट आपको देना पड़ रहा है। यानी चालीस का कितना प्रतिशत? बारह प्रतिशत। तो बारह चौक अड़तालीस हुआ ना, तो आपको बारह परसेंट आपको देना पड़ रहा है। क्या टैक्स देना पड़ रहा है, कर देना पड़ रहा है, तब जाके आप बिल्कुल समझ में आपको आ रहा है कि क्या होने वाला है। तो ये सब चीज़ कैलकुलेशन मजबूत रहेगा तब ये कुछ होने वाला है। देखिए अब आपका मिसलिसियस प्रॉब्लम आ गया, तीन चैप्टर था, मैंने आपको रिवाइज किया। अब फटाफट सब टाइप के क्वेश्चंस है, उस क्वेश्चंस को बताता हूं जो सारे टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फटाफट बेटा देखिएगा, 10 से 15 मिनट में आपको 20 क्वेश्चन अभी मैं निकालूंगा मिसलिसियस टाइप का, उसके बाद आगे बढ़ूंगा। क्या कहता है, 5 सेंटीमीटर 7 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो गोला है, दो गोला दिया हुआ है। तो बेटा गोला नंबर वन, स्फीयर नंबर वन और स्फीयर नंबर टू, आ दोनों का वॉल्यूम पूछ रहा है। तो स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, फोर बटा थ्री पाई आर वन का क्यूब हो जाएगा, और बट्टा फोर बटा थ्री पाई are to का क्यूब हो जाएगा। फोर बटा थ्री पाई, फोर बटा थ्री पाई कट गया, आर वन का क्यूब हो गया और बट्टा are to का क्यूब हो गया। आर वन कितना दिया हुआ है, पाँच, तो पाँच बटा सात का होल क्यूब हो गया। अब पाँच का क्यूब कितना हो गया, तो एक सौ पच्चीस हो गया, सात का कितना हो गया, तो तीन सौ तैंतालीस हो गया। कौन सा ऑप्शन आया भाई, कहाँ पर हो रे, कहाँ पर हो, एक सौ पच्चीस बटा तीन सौ तैंतालीस तो होगा स्फीयर का। देखो यहाँ पर, हाँ सी ऑप्शन, क्या बात है, बहुत सारे बच्चे हमारे समझदार हैं। क्या कहता है, एक पहिया का व्यास दिया हुआ है, एक बेटा चक्का है, आपके गोड़ी का चक्का है, आपके साइकिल का चक्का है, ऐसा चक्का दिया हुआ है, स्कोप लगा हुआ है। अब तो स्कोप लेस आता है, ठीक है, लेकिन ये पुराने ज़माने का चक्का है। और ये दिया हुआ है व्यास क्या दिया हुआ है इतना, तो इस चक्का में जो स्कोप लगा हुआ है ये दो दो मीटर का स्कोप है, यानी रेडियस इसका दो मीटर दिया हुआ है। अब कहता है चार सौ चक्कर लगाएगा तो कितना दूरी तय करेगा, तो एक चक्कर में कितना तय करेगा, टू पाई आर, कितना चक्कर, तो चार सौ चक्कर लगाना है, तो हो गया कितना, तो टू हो गया। आर बराबर टू दिया हुआ है, गुने में पाई दिया हुआ है, और गुने में आपका चार सौ हो गया, तो चार सौ का कितना हो गया, तो सोलह सौ पाई मीटर हो गया। सोलह सौ पाई मीटर कहीं दिया हुआ है, हाँ दिया हुआ था सर, सोलह सौ पाई मीटर दो दो जगह है रे, मार दो किसी दोनों को टिक करो भाई। सोलह सौ पाई मीटर आपको दूरी तय करेगा। समझ में आया कि नहीं आया? आठ सौ मीटर कैसे कर जाएगा अभी, एक चक्कर में टू पाई करेगा, two pi r, two pi r, तो टू हो गया। आर के जगह पर कितना आया है, व्यास दिया हुआ है चार, तो त्रिज्या हो जाएगा आधा दो, नहीं, और चार सौ चक्कर उसको लगाना है, तो एक चक्कर में टू पाई are, तो चार सौ चक्कर में चार सौ से गुना कर दीजिएगा, फटाफट आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा आपके पास, हाँ, अब एक चीज तो हम भूल ही गए, आज हम तुम लोग को कॉन्सेप्ट का बहुत क्वेश्चन लाए हैं, कॉन्सेप्ट का बहुत क्वेश्चन लाए हैं जो बड़ी उटपटांग टाइप का क्वेश्चन है। अच्छा किया तुम लोग अभी तक बना हुआ है, बहुत अच्छा किया। आज बहुत सारा क्वेश्चन उटपटांग और कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है जो कॉन्सेप्ट क्लियर करेगा आपका। जैसे देखो बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन लाए हैं आज हम, आज हम बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन लाए हैं। क्या कहता है, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल किसके बराबर होता है। समबाहु त्रिभुज दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, समबाहु त्रिभुज जिसके सभी भुजा समान होते हैं, उसका त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। क्या कहता है कि एक भुजा तथा शीर्ष लंब का क्या दिया हुआ है, एक भुजा और शीर्ष लंब का गुणनफल के बराबर। दूसरा दिया हुआ है एक भुजा तथा शीर्ष लंब के गुणनफल का आधा। और तीसरा दिया हुआ है, गौर से देखिएगा, एक भुजा, ये भी ऐसे भी क्वेश्चंस आपको मैथ में आता है, तीन चार पांच गो याद रखेगा, मैथ में ऐसा क्वेश्चन पूछता है। एक भुजा तथा शीर्ष लंब के गुणनफल का दुगुना, और कहता है दो भुजा के गुणनफल का आधा। अब देखो बड़ा अजीब क्वेश्चन है, समबाहु त्रिभुज, अब ध्यान से देखो, ऐसे नहीं समझ में आएगा। यहाँ देखो समबाहु त्रिभुज है, ए है, बी है, सी है। समबाहु यानी सभी भुजा समान और सारे कोण भी क्या होंगे, समान होंगे। अब जरा ध्यान से सोचिएगा, मैं आपको सोचना सिखाता हूँ। पहला वाला पर सोचता हूँ, पहला वाला पर, पहला वाला पर यहाँ सोचेंगे। देखिए क्या कहता है, एक भुजा तथा शीर्ष लंब का गुणनफल। तो मान लीजिए इसका शीर्ष लंब हम ये मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं डी। तो एक भुजा कोई भी ले लो, जैसे मैं आपको ले लिया बी सी और शीर्ष लंब ए डी। तो क्या इस ट्रायंगल का एरिया, क्या इस त्रिभुज का एरिया बी सी गुने ए डी होगा? सारे बच्चे बताएंगे, हमारे साथ मिल मिल के बताएंगे। होगा नहीं होगा? तो सर नहीं होगा तो काट दीजिए। दूसरा का देखिएगा, दूसरा आपको क्या कहता है, एक भुजा, तो एक भुजा बेटा ले लीजिए क्या, बी सी, और दिया हुआ है शीर्ष लंब, तो शीर्ष लंब ले लीजिए ए डी, आ कहता है इसका आधा, तो इसको आधा से गुना कर दीजिए, तो ये होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, मार दो इसको, टिक करो। आया समझ में कि नहीं आया? ऐसा क्वेश्चन किया था, ऐसे एक क्वेश्चन नहीं है, अभी दस बारह क्वेश्चन ऐसा होगा, ध्यान से सुन लीजिएगा, किस्मत बढ़िया है जो बनल है तुम लोग। क्या कहता है, एक भुजा और शीर्ष लंब के गुणनफल का दुगुना, यानी यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कहता है एक भुजा और शीर्ष लंब ए डी आ इसका दुगुना, ये होगा नहीं होगा? ऐसे भी क्वेश्चन आएगा, वहां पर कंफ्यूज कर जाएगा। दो भुजाओं के गुणनफल का आधा, तो दो भुजाओं के गुणनफल यानी एक भुजा बी सी और एक भुजा ए बी ले लो, कोई भी ले लो एक भुजा और इसका आधा, तो ये होगा नहीं होगा, यानी ए बी नहीं होगा। आपको समझ में आ गया होगा मैंने कैसा क्वेश्चन लाया था। क्वेश्चन अच्छा है या नहीं है? या आप सोच रहे होंगे कि सर ऐसा क्वेश्चन लाते कहाँ से, ये सब पूछा हुआ क्वेश्चन है, याद रखेगा। मैं बहुत मंथन करता हूँ भाई, जब तक कुछ हमरे सेटिस्फैक्शन से अच्छा नहीं मिला है तब तक सोचते रहता हूँ आपके लिए। आप लोग नहीं सोचते हैं, जल्दी जल्दी कहते हैं कि कुछ कीजिए तो करते ही नहीं है। चलिए thank you.
यहाँ तक बने रहे उसके लिए धन्यवाद। तो बेटा आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। नए नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, सारे बच्चे लाइक करेंगे। पहले लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा तब आगे बढ़ते हैं। पाँच छः बच्चा ऐसा है जहां लाल लाल जल रहा है। अब ज़्यादा देर क्लास नहीं चलेगा, लेकिन बेटा इतना तो क्लास ज़रूर चलेगा कि मैं आपको पंद्रह से बीस मिनट में, तीस से पंद्रह से बीस मिनट में लगभग आपको पच्चीस तीस क्वेश्चन करवा दूं, तब ये दम धरूंगा। क्या कहता है? समानांतर चतुर्भुज। समानांतर चतुर्भुज के लिए निम्नलिखित में से कौन असत्य है? तो बेटा समानांतर चतुर्भुज का प्रॉपर्टी आप जानो, पैरेललोग्राम होता है। पैरेललोग्राम में क्या होता है? तो पैरेललोग्राम का सम्मुख भुजा जो होता है, सम्मुख भुजा जो होगा वो सम्मुख भुजा आपस में बराबर होगा। सम्मुख भुजा यानी ए बी के सामने वाला भुजा बराबर होगा और ए डी के सामने वाला भुजा बराबर होगा, ठीक है। और इसके सामने वाला भुजा पैरेलल भी होगा और इसके सामने वाला भुजा यहाँ जो है ये पैरेलल यानी समानांतर भी हो जा, ये दो चीज हो जाएंगे। क्या कहता है? सम्मुख भुजाओं का युग्म, सम्मुख भुजाओं का युग्म समानांतर और समान लंबाई का होता है। हाँ बिल्कुल सही बात है। सम्मुख भुजाओं का युग्म यानी ये भुजा इसके समानांतर, ये भुजा इसके समानांतर, और इसका लंबाई ए बी का लंबाई सी डी के बराबर और ए डी का लंबाई बी सी के बराबर। कौन सा ऑप्शन होगा जल्दी बताओ तो, सारा बच्चा जवाब देगा, सारा बच्चा जवाब देगा। डी ऑप्शन। कैसे? हाँ कैसे भाई? सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समानांतर होगा, एक के को समानांतर होगा। क्या ए बी केवल सी डी के बराबर है आ ए डी बी सी के बराबर नहीं है? यहाँ देख रहा है। हाँ क्या बात है, A option, Khushi Kumari A option. अरे कौन सा ऑप्शन होगा? खुशी कुमारी कहाँ कहाँ आ गया? हाँ Ankit A option, Rahul A option. भाई जल्दी बताइए, सारे बच्चे, सारे बच्चे बताएंगे भाई। ऐसा क्वेश्चन मैं बहुत लाया हूं जो आपको हमेशा पूछता है, दो चार पांच क्वेश्चन। बेटा टॉपर बनाना है तो मुझे दिमाग लगाना पड़ रहा है कि इतना पढ़ाने के बाद भी बच्चा मेरा कहाँ गड़बड़ होगा, उस सारे पॉइंट को खदेड़ खदेड़ के ला रहा हूँ आपके बीच में। तो आपकी भी जवाबदेही बनती है कि उस बिंदु को बेटा स्ट्रांग कीजिए आप पढ़ पढ़ के। एक तो किस्मत बढ़िया है कि यहाँ तक रुका हुआ है, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? अब कहता है सम्मुख भुजाएं बराबर लंबाई की होती है, तो केवल बराबर लंबाई से हो जाएगा, लंबाई दोनों का बराबर हो गया, हो गया कि समानांतर भी होगा, तो ये नहीं होगा। तीसरा कहता है विकर्ण एक दूसरे के समद्विभाज्य होते हैं, ठीक है। और चौथा दिया हुआ है सम्मुख भुजाओं का एक योग, यानी ये भी नहीं ये भी नहीं। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। पैरेललोग्राम का प्रॉपर्टी था।
कहता है किसी त्रिभुज के लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा, किसी त्रिभुज के लिए निम्नलिखित में कौन असत्य है? त्रिभुज के लिए, अब मान लो यहाँ पर त्रिभुज बना देते हैं पहले, अब कौन सा त्रिभुज है वो भी नहीं दिया है, केवल कहता है कि त्रिभुज के लिए क्या असत्य है वही, और जो दिया हुआ है लाइन में पढ़िए, क्या कहता है, एक समकोण तथा दो न्यून कोण हो सकते हैं। काहे नहीं होगा, ये तो हो ही सकता है, तो ये तो सही दिया हुआ है, यानी असत्य है तो नहीं, ये सत्य बात है। एक समकोण होगा तो दूसरा न्यून कोण होगा, क्योंकि समकोण न्यून कोण किसको कहा जाता है, वैसा कोण जिसका मान 90 डिग्री से कम हो। तो सीधी सी बात है, ये 90 होगा तो ये हो बेटा 90 से कम होगा, ये 30 हो सकता है तो ये 60 हो सकता है, ये 70 हो सकता है तो ये 20 हो सकता है। तो ये तो आपका गलत दिया हुआ है, सही कथन है। आपका पूछा है कौन गलत है वो आपको बताना है। दूसरा कहता है कि दो अधिक कोण एवं एक न्यून कोण हो सकते हैं, तो दो अधिक कोण हो सकता है क्या? अधिक कोण किसको कहा जाता है? ऑब्टूस एंगल को, और ऑब्टूस एंगल क्या होता है? 90 से ज्यादा होता है। तो अधिक कोण जो आपका होगा वो 90 से ज्यादा होगा, और 90 से ज्यादा दो गो एंगल होगा, क्योंकि त्रिभुज का क्या होता है 180 डिग्री तो उसका माने होता है, और दो गो कोण 90 से ज्यादा हो जाएगा, तो 90 से ज्यादा होगा तो 180 से दो गो कोण ज्यादा हो जाएगा, तो तीसरा कोण कहाँ जाएगा? नानी के यहाँ नहीं ना जाएगा। नानी के यहाँ पानी भरने वाला पहले वाला युग नहीं है, अब नाना नानी का नहीं चलता है, मामा ममानी का चलता है। तो पहले वाला युग रह नहीं गया तो ये बेचारा गलती हो जाएगा, यानी ये आपका सही था। चलिए समझ में आ गया, एक अधिक कोण और दो न्यून कोण हो सकता है, एक अधिक कोण और दो न्यून कोण हो सकता है। ये अगर 120 डिग्री दिया हुआ है, ये 90 से ज़्यादा है, तो ये दोनों आपको कम हो सकते हैं, तो ये भी संभव है। और सभी कोण न्यून हो सकते हैं, 60 70 80, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्केलन ट्रायंगल बोलते हैं, आराम से बोल सकते हैं। चलिए भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अगला देखिएगा, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन लाए हैं, आगे भी होंगे, ध्यान से देखिएगा। अब आपको क्या कहता है, इस क्वेश्चन को देखिए, हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। क्या कहता है, 30 मीटर लंबी सीढ़ी है, तो बना दो सीढ़ी। सीढ़ी ऐसे होता है, 30 मीटर लंबा दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 30 मीटर लंबा सीढ़ी है, 15 मीटर दीवार पर लटका हुआ है, कितना मीटर, तो 15 मीटर दीवार पर सीढ़ी को लटका दिया गया है। कौन जो बना रहा है वो कितना बना रहा है भाई, तो कह रहा है कि लटका हुआ है शीर्ष पर, तो सीढ़ी भूमि के तल से कितना कोण बना रहा है, यही पूछ रहा है कि थीटा कितना बना रहा है। तो आपको दिया क्या है, लंब दिया है और कर्ण दिया है, तो साइन थीटा बराबर क्या होगा, तो लंब बटा कर्ण हो जाते हैं, यानी पंद्रह बटा कितना हो जाएगा, तीस, काट दीजिए, क्या आ गया वन बाई टू। साइन कितना डिग्री का मान वन बाई टू होता है, तो तीस डिग्री का, यानी थीटा कितना डिग्री पर होगा, तीस डिग्री पर होगा। तो ये वैल्यू कितना आ गया, तीस डिग्री आ गया। कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखिएगा, आपसे पूछा गया है, फटाफट इसका आंसर बताओ, मैं नहीं बताऊंगा, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा, सारे बच्चे बताएंगे, जल्दी जल्दी बताइए आंसर बताइए भाई, आपके लिए भी क्वेश्चन है।
जल्दी जल्दी बताइएगा, आप लोग बताइए भाई, जल्दी जल्दी बताइए, ऐसे काम नहीं चलेगा। अभी सुस्ता जाइएगा, आप सुस्ता जाइएगा तो कैसे काम चलेगा भाई। सब चीज़ आप ही के लिए किया जा रहा है, शादी तुम्हारा है, हम अकेले नाचेंगे कि शादी में तू रहेगा तब ना लोग सामान हमको देगा। हैं, हम नाच रहे हैं, ब्याह तुम लोग को करने जाना है, मतलब अरे परीक्षा में बैठेगा तुम ही लोग ना भाई, सब चीज़ तुम ही लोग के लिए किया जा रहा है, इतना कुछ कर रहे हैं किसके लिए, आप लोग के लिए। नहीं कीजिएगा तो कैसे काम चलेगा। तो कम से कम ये मौका तो दो कि ब्याह में नाचे, हमको इसे नाचू चाहता नहीं है, तुम लोग कहेगा तो ले चलेंगे नचनिया को, बहुत सारा है नाचने वाला, इसमें भी होगा बहुत सारा, हमारा चलवा सबको आता है ना सबको। जल्दी जल्दी बताओ। <laughs> क्या बात है भाई, मुझे नहीं पहचानी डिम्पल खन्ना, डिम्पल खन्ना का जुग नहीं रह गया अब। चलो आगे बढ़ा जाओ। हाँ देखो समझदार है, सब समझदार है। ये देखो इधर कॉस अड़तालीस को क्या लिख सकते हैं, तो साइन बयालीस लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, बड़ा लिख सकते हैं। अब इधर साइन बयालीस में चेंज कर दिया तो साइन अड़तालीस को बेटा क्या लिख दो, तो कॉस बयालीस लिख दो, हो गया बात खत्म। चेंज कर दीजिएगा, कैसे चेंज कीजिएगा वो समझा देते हैं। देखो इधर इसको क्या लिखेगा, साइन अड़तालीस डिग्री को क्या लिखेगा, नब्बे डिग्री और माइनस बयालीस डिग्री, साइन नब्बे माइनस बयालीस, अड़तालीस हो गया ना, नब्बे में से बयालीस, तो ये हो जाएगा कॉस बयालीस डिग्री। क्या आ गया, कॉस बयालीस। तो ऐसे ही हो गया, तो ये हो गया साइन स्क्वायर बयालीस डिग्री आ ये हो गया बेटा कॉस स्क्वायर बयालीस डिग्री, तो sine square theta cos square theta क्या होगा, वन। आ देखा, समझ में आ गया ना। ऐसे ही समझेगा, सूतेगा नहीं। शादी करने जाएगा पाँच सात तारीख को इधर जाने वाला है, फिर बाहर उधर जाएगा बच्चा हमारा, सब अब तैयार है, एकदम तैयार है, सब चीज़ फाइनल है, फॉर्म भरा चुका है, एडमिट कार्ड आएगा, पंडित जी डेट निकाल के भेजेंगे और हम यहाँ तैयारी करवा रहे हैं कैसे कैसे क्या होना है, और तीन घंटा का मुहूर्त चलेगा, आप विवाह शादी करके आएगा तो ज़्यादा समय नहीं, एक, एक महीना के बाद परिणाम घोषित हो जाएगा, याद रखेगा। जल्दी जल्दी बताएगा क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में किसका मान सबसे छोटा है, सब बच्चा बताओ। हाँ बिल्कुल घोषित होगा भाई, जल्दी जल्दी बोलो, याद रखेगा। इस संडे को फिर टेस्ट होगा, फिर टेस्ट होगा इस संडे को भाई, और अगले सप्ताह से डीपीपी स्टार्ट कर रहा हूं, याद रखेंगे। हाँ चलो सब समझदार है। कितने होगा, ये हो जाएगा जीरो, साइन नब्बे हो जाएगा वन, कॉस जीरो हो जाएगा वन, और टेन पैंतालीस हो जाएगा वन, यानी ये तीनों वन आ वो जीरो, तो कौन छोटा है, जीरो वाला छोटा है। चलो भाई समझ में आ गया, चार को समझ में आ गया। अब देखो अगला क्वेश्चन, साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, मैं नहीं बताऊंगा। साइन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर क्या होगा, जल्दी बताइए। जा कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होगा, जल्दी जल्दी जवाब दो। आ, क्या बात है सर, मेरी शादी है। आ, किसका शादी है रे, जल्दी तनी शादी का गीत सुना दो।
हाँ बोलो भाई। सर मेरी शादी है, आपकी दावत है, क्या बात है। चलिए भाई दावत में जरूर आया जाएगा, लेकिन बेटा आएंगे तो हम रातें में, याद रखेगा, याद रखेगा, सुबह छः बजे से लेके रात्रि के दस ग्यारह बजे तक फुर्सत नहीं होता है। चलिए भाई आगे आएंगे, आएंगे जरूर आएंगे। तुम शादी तो करो, शादी हो कैसे रहा है तुम्हारा, तुम लोग का शादी कैसे हो रहा है भाई? चलिए आगे बढ़ा जाए बेटा, सारे बच्चे लाइक कर देंगे, नए नए बच्चे क्या होगा? हाँ साइन थीटा होगा, cos ninety minus theta sine theta हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बेटा आपके पास, आप बनाइए, मैं नहीं बनाऊंगा। साइन थीटा बराबर बारह बट्टा पाँच दिया हुआ है, साइन थीटा बराबर बारह बट्टा पाँच दिया हुआ है, साइन थीटा जा साइन थीटा कहते हैं, टेन थीटा, टेन थीटा बराबर क्या दिया है, ध्यान से देख लीजिएगा, टेन थीटा बराबर दिया हुआ है बारह बाई पाँच। आपसे पूछ रहा है कि साइन थीटा का मान क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइएगा। साइन थीटा का मान पूछ रहा है, कौन सा ऑप्शन होगा? टेन थीटा दिया हुआ है ट्वेल्व बाई फाइव, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी सारे बच्चे बताएंगे भाई, एक भी बच्चे बीट नहीं होने चाहिए, सारे बच्चे ईमानदारी से बताएंगे क्या आंसर क्या होगा। हाँ ए बी सी डी जो भी दिया हुआ है जल्दी बताओ क्या हो जाएगा। ये बेटा पी होता है, ये आपको बी होता है, तो एच निकाल दो, एच ऑलरेडी तेरह आ जाएगा। अरे पाँच का स्क्वायर बारह का स्क्वायर तेरह नहीं होगा, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा, तो पी बट्टा एच हो जाएगा। पी कितना दिया हुआ है बारह, ये कितना दिया हुआ है तेरह, तो बारह बट्टा तेरह है कि नहीं है, है कि नहीं? नहीं है, नहीं है तो बारह बट्टा तेरह लिख दो। <laughs> क्या और लिख दो, बारह बट्टा तेरह लिख दो, ठीक है, बारह बट्टा तेरह लिख दो। ब्रह्मा जी बहुत व्यस्त है, ब्रह्मा जी बहुत व्यस्त है, मेरे लिए किसी को नहीं बनाए हैं। सीधा कह रहे हैं कि भाई कुछ नहीं, सर को ऐसे ही रहने दो, बस उपकार करना है, एकदम गृहस्थ जीवन नहीं जीना है। चलिए आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ा जाए भाई। अरे देखो इधर क्वेश्चन देखो, शादी करवाता है। दो सौ रुपये का दो दो वर्षों में बीस परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर निम्नलिखित में किसके बराबर होगा, जल्दी बताइएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ऐसे आप डायरेक्ट भी मैंने सिखाया है, सिंपल इंटरेस्ट निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, तो दो सौ रुपया दिया हुआ है, कितने साल के, बीस परसेंट दर से दो साल के लिए, और बट्टा में सौ लिख दीजिएगा, ये कट हो जाएगा तो चार अस्सी अस्सी रुपया हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अस्सी रुपया। सिंपल इंटरेस्ट बेटा अस्सी रुपया हो गया, ठीक है। अब बेटा अमाउंट निकालना है तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालिए, तो अमाउंट पहले निकाल लीजिएगा, तो क्या हो जाएगा दो सौ, आप प्लस में वन प्लस are के जगह पर बीस, आप बट्टा सौ, आ इधर टू डाल दीजिएगा, बीस पंचे सौ हो जाएगा। यहाँ क्या आ गया तो टू हंड्रेड, और ये बेटा छः यानी छत्तीस, आप बट्टा पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस अट्ठे कितना हो जाएगा दो सौ, इसको काटिएगा तो आठ छः अड़तालीस हो गया, आठ त्रिक चौबीस और चार अट्ठाईस हो गया, अड़तालीस और चौबीस चार अट्ठाईस हो गया, ठीक है। आठ छः अड़तालीस चार, आठ त्रिक चौबीस चार अट्ठाईस। तो आपको क्या पूछ रहा था, अमाउंट ये आया तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल लीजिए। तो कंपाउंड इंटरेस्ट दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी में बेटा दो सौ को घटा दो तो अट्ठासी रुपया ही आया। अब आपसे पूछ क्या रहा है कितना अंतर होगा, तो अट्ठासी में आठ घटा दीजिएगा तो आठ रुपया का अंतर होगा। कितना का अंतर होगा, मात्र आठ रुपया का अंतर होगा। कितना का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चे ने सही जवाब दिया था। अब बेटा इसको बताओ, जल्दी बताओ, मैंने बताऊंगा। इधर परसेंटेज दिया हुआ है, इधर परसेंटेज नहीं दिया हुआ है। मेरा सेट सब देखोगे ना गजब, अगर दिल नहीं खुश करके गया ना, बहुत कुछ सिखा के जाता हूं एक एक लेक्चर में, और सब टाइप का बेटा क्वेश्चन ला रहा हूं। अभी मैं बिल्कुल उसी प्रोफेशन को फॉलो कर रहा हूं जिस प्रोफेशन में आपका क्वेश्चन आता है, कोई छूटे नहीं। सब टाइप का क्वेश्चन, कभी वो आ गया कभी वो आ गया, कैसे दिमाग में मेंटेन करेंगे, कैसे टाइम को मेंटेन करेंगे, सब चीज़ सिखा रहा हूँ। एक घंटा में सौ क्वेश्चन डेढ़ घंटा में बता रहा हूँ, तो क्या वहाँ पर पचास क्वेश्चन नहीं बनेगा तुम लोग से? आराम से बन जाएगा, नो डाउट कि नहीं बनेगा। तो बेटा नए नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बहुत गलती बात है भाई। अरे बीस परसेंट क्या करो, तो बीस को बेटा सौ से भाग दे दो। बीस को क्या करो, ऐसा करो, हम बताता हूँ, हम बताता हूँ, हम बताता हूँ, आप ऐसा कीजिए, सौ से बेटा सबको सौ से गुना करके देखिए कि पीछे वाला आ रहा है कि नहीं। इसको सौ से गुना कीजिएगा तो बीस आएगा, आएगा, यानी ये ऑप्शन आपका सही दिया हुआ है, ये ऑप्शन सही दिया हुआ है, यानी गलत था ये सही है। पूछ रहा है कौन गलत है, इसको सौ से गुना करो तो बासठ आएगा, आ जाएगा। परसेंटेज लाने के लिए सौ से गुना करते हैं, इसको सौ से गुना कीजिएगा तो बेटा क्या आएगा, तो सौ से गुना करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो वन, यहाँ पर भी गलती किया है क्या, सौ से गुना करेंगे दो डेसिमल आगे बढ़ जाएगा और दो डेसिमल आगे बढ़ जाएगा। और ये आपका दिया हुआ है एक सौ बासठ, तो एक सौ बासठ को सौ से गुना करेंगे, यहाँ दुद्दू को गलती दिखाई दे रहा है, ये गलती दिखाई दे रहा है, और आपको वन पॉइंट और ये गलती दिखाई दे रहा है, दो गो गलती दिखाई दे रहा है ना, दो भी दो गो गलती दिखाई दे रहा है। इसको सौ से गुना कीजिएगा तो सौ दो गो अंक आगे बढ़ेगा तो आपका जीरो पॉइंट यानी सौ से गुना करेंगे, अच्छा जू गो जीरो यहाँ आएगा, ई जीरो नहीं होगा, ई जीरो यहाँ नहीं लिखो, ठीक है, सही कर लेना भाई, इसमें मिस्टेक किया है काउंटिंग में। ये बताओ जल्दी बताओ, आप लोग बताइए पच्चीस का जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट कितना होगा, जल्दी बताओ। ये सब सीखेगा तब ना दुकानदारियों करेगा। जल्दी जल्दी कीजिएगा, बहुत सारे बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, घबराइएगा नहीं, अभी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बचे हुए हैं, बस पाँच दस मिनट और लूंगा समय। कितना दिया हुआ है बेटा, परसेंटेज हटा दो, इस परसेंटेज को उड़ाओ जल्दी, इसको आत्महत्या कर दो, इसका बहुत नुकसान पहुंचा रहा है। आप बट्टा में सौ लगा दो, इसको गुना कर दो तो पच्चीस चौका कितना हो जाएगा, ए पच्चीस पच्चीस जा गुना नहीं करो, ऐसे करो पच्चीस पच्चीस जा छः सौ पच्चीस हो गया, और नीचे में एक सौ से भाग दीजिएगा तो क्या होगा सिक्स पॉइंट टू फाइव। कहीं दिया है रे, आए सिक्स पॉइंट टू फाइव कहीं दिया है, हाँ दिया है भाई, दिया है, दिया है।
आ गया, बिल्कुल आएंगे, अयोध्या तो दरबार है भाई। चलिए भाई 625 हो गया। अरे भाई एगो चीज तो छोड़िए दिए, रुको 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 रुको, बलंडर मिस्टेक कर दिए। अयोध्या राम जी का नाम लिए तो याद आ गया। देखो इधर क्या दिया हुआ है, 25 का कितना परसेंट, तो 0.25, तो परसेंटेज हटाए तो 100 लिखे, आ ई दशमलव हटाएंगे तभी 100 आएगा ना। अब गुना कीजिएगा तो 625 ऊपर आ गया और नीचे बेटा क्या आ गया, तो एक पर चार गो शून्य, तो वो बाहर से चलिए चार शून्य के बाद डिजिट बचाइए तो 0.0625 हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए हम गलती कर रहे थे, चलिए आगे बढ़ते हैं। जल्दी जल्दी बताओ इसका क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। यदि एक घन का प्रत्येक किनारा तीन गुना कर दिया जाए, पहले एल था बाद में क्या आ गया थ्री एल कर दिया जाए, तो परिणाम घन का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, तो इसका बेटा क्या हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर, और इसका क्या हो जाएगा तो सिक्स आ गुने सिक्स आ गुने क्या थ्री एल का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो कितना गुना हो गया, तो ये हो गया बेटा छः आ गुने क्या, इसको इसके कंपेरिजन करना है तो तीन तिहाई नौ आ गुने सिक्स एल स्क्वायर हो गया। तो इन दोनों में कितना अंतर है, ये सिक्स एल स्क्वायर या सिक्स एल स्क्वायर का कितना गुना, तो नौ गुना, कितना गुना हो गया नौ गुना। यानी लंबाई को अगर तीन गुना कर दिया जाता है तो उसका पृष्ठ क्षेत्रफल कितना बढ़ जाता है, नौ गुना बढ़ जाता है। देखो एल था यहाँ थ्री एल तीन गुना हो गया, तो इसका पृष्ठ आ गया, आवाज आया, आ गया, आ गया भाई, आ गया होगा, आया कि नहीं आया, हेलो हेलो, आ गया होगा। चलिए आ गए। <laughs> आवाज गया है सर, आवाज गया था पानी पीने, आ गया। बहुत देर से ना उसको भुका रहे थे, गर्मी का समय है, वो भी बेचारा परेशान हो गया था। आ गया, अब दिक्कत नहीं है, आ गया।
चलिए आगे, अब वॉइस प्रॉब्लम था है नहीं, वो भूत का कहानी था, वर्तमान में ठीक हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है, देखो गौर से देखो, बनाओ जल्दी बनाओ, जल्दी बताइएगा, जल्दी जल्दी बताइए भाई, जल्दी बताइए। वॉइस आ गया है भाई, सारे क्वेश्चंस को ऐसे ही करा दो सर बिना वॉइस के। नहीं बेटा, बहुत देर से कटा हुआ था क्या, बहुत लंबा समय से पढ़ाने के धुन में थे, दिमाग नहीं आया। चलो भाई सारे क्वेश्चन ऐसे नहीं करवाना, आगे बढ़ा जाए। क्या है देखो, x बराबर दिया हुआ है, ए, हे, हे, ये भी भाग रहा है, सबका समय पूरा हो गया है। और y बराबर दिया हुआ और x माइनस वाई पूछ रहा है, x माइनस वाई क्या होगा, जल्दी करो, x में से y को घटा के बताओ क्या आता है। बहुत सारे बच्चे चले गए, इसका मतलब बहुत देर से गया हुआ था। जल्दी जल्दी बताइएगा, सारे बच्चे बताएंगे भाई, जल्दी जल्दी बताओ। सर मथुरा में जा रहे हैं, आप जाएंगे? नो सर नहीं जाएंगे अभी भाई, अभी तो बहुत सारे के सारे धाम आप लोग में समा चुका है। हाँ चलिए आगे बढ़ा जाए, जल्दी बताओ। अरे भाई x में से घटाइएगा, यहाँ वन था, यहाँ भी वन है, वन के बाद कुछ तो है नहीं, वन में से वन चला गया था, टू थ्री फोर बचेगा। चलिए अगला क्वेश्चन, ये सब करवा चुके हैं। अगला क्वेश्चन बेटा आपको बनाना है, जल्दी बनाओ। क्या दिया हुआ है, जल्दी बनाओ, जल्दी बनाओ। क्या दिया हुआ है, ए प्लस बी बराबर सिक्स है, ए बी दिया हुआ है, ए माइनस बी, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा मेरे भाई, ए माइनस बी का whole square A plus B का होल स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस में क्या हो जाएगा भाई, ए प्लस बी का होल स्क्वायर आ का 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 आएगा, का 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 आएगा भाई, का आएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमको लाना है ना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर आ जाएगा और माइनस में फोर ए बी आ जाएगा, माइनस में फोर ए बी आ जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ जाएगा, आ जाएगा, यही होगा, बिल्कुल होगा। ए प्लस बी कितना दिया हुआ है, तो छः दिया हुआ है, तो छः का स्क्वायर, और माइनस में बेटा फोर, और ए बी कितना दिया हुआ है, फाइव दिया हुआ है, वाह वाह वाह, छत्तीस, छत्तीस में से कितना चला गया, बीस, कितना बचा सोलह, यानी ए माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा, तो रूट अंडर सोलह हो जाएगा, रूट अंडर सोलह बाहर निकलेगा, कितना गया चार, कहीं दिया हुआ है, बिल्कुल दिया हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे ऐसे क्वेश्चन बेटा आप चुटकियों में बनेगा, चुटकियों में बनेगा, देखिएगा ये सब क्वेश्चन पूछता है, जानता है कि नहीं, क्लास मार्क निकालने के लिए पूछेगा। 50 से 60 में 50 दिया हुआ है और 60 दिया हुआ है, 50 से 60 नंबर लाने वाले बच्चा का संख्या 100 दिया हुआ है, 100 बच्चा है जो 50 से 60 नंबर लाया है गणित में, तो पूछेगा इसका क्लास मार्क क्या होगा, तो क्लास मार्क क्या होता है जान लो, ये सब भी जरूरी है। ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जो आपको फंसाता है, लेकिन मेरा बच्चा फंसने उसने वाला नहीं है। क्या हो जाएगा भाई, पचास साठ कितना हो जाएगा, एक सौ दस, एक सौ दस को दूसरे भाग दे देगा, कितना आएगा भाई, पचास और छप्पन दिया हुआ था। देखो हम भी गलती कर रहे हैं, मैं डाटा ही गलती लिख देता हूँ भाई, तुम लोग जवाब नहीं देता है, दिमाग चला जाता है उधर। पचास से छप्पन, पचास से छप्पन तो कितना हो जाएगा, एक सौ छः हो जाएगा, भाग दीजिएगा बेटा तिरपन हो जाएगा, फिफ्टी थ्री your answer, यानी कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी हो जाएगा। ये सब भी पूछे जाते हैं, चुटकियों में बनाइए।
एक चक्रीय चतुर्भुज है बेटा, चक्रीय चतुर्भुज किसको कहा जाता है? वैसा चतुर चतुर्भुज जो चक्र के अंदर बना होता है। किसके अंदर? जो चक्र के अंदर बना होता है चतुर्भुज, उसी को चक्रीय चतुर्भुज कहा जाता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, डी दिया हुआ है, ठीक है। अब आपका एंगल ए कितना दिया हुआ है? 40। अब देखो इसमें आमने सामने के भुजा यानी एंगल ए, चक्रीय चतुर्भुज में क्या होगा? एंगल ए के सामने एंगल सी है, दोनों 180 हो जाएगा, और एंगल बी के सामने एंगल डी है तो दोनों का मान 180 हो जाएगा। चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के भुजा का योग 180 डिग्री होता है। तो ये बेटा 70 हो गया, तो इधर वाला क्या हो जाएगा भाई? ये आपका हो जाएगा, ये 40 है तो ये 140 हो जाएगा, ठीक है। और एक दिया हुआ है बी बराबर कितना? 50 दिया हुआ है, तो ये बेटा 130 हो जाएगा। एक आपका 140 और 130 कहीं दिया हुआ है 140 130, यानी ए वाला के सामने 40 वाला के सामने 140 और 50 वाला के सामने 130। फटाफट हो गया एकदम। देखिएगा ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं, लेकिन सारा मैं बता रहा हूं इसीलिए ऐसा नजर आ रहा है। पहली बार देखोगे परीक्षा में तो दिमाग संट कर जाएगा ये सब क्वेश्चन देख के कि ये सब तो कभी पढ़वे नहीं किए, क्या होगा नहीं होगा। कुछ पढ़ा हुआ रहता है तो ऐसे समझ में आता है कि हाँ भाई चलो ये तो जान रहे हैं, थोड़ा बहुत एरर होगा। सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, नए नए बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। बहुत सारे बच्चों ने नहीं किया है, वो बेटा जल्दी जल्दी करेंगे। आगे बढ़ते हैं। क्या दिया हुआ है? यदि एक क्या दिया हुआ है? यदि एक समानांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं एक वृत्त को स्पर्श करे। समानांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं, बेटा दिया हुआ है समानांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं एक वृत्त को स्पर्श करे, आ, स्पर्श करे तो समानांतर चतुर्भुज होगा। यानी क्या, देखो ये समानांतर चतुर्भुज है ऐसे, ठीक है, और इसका सभी भुजा जो है वो आपको एक वृत्त को स्पर्श कर रहा है। क्या कर रहा है? इसके सभी भुजा कर रहा है, नहीं कोना नहीं कर रहा है। क्या होता है, एक यदि एक समानांतर चतुर्भुज चतुर्भुज की सभी भुजाएं एक वृत्त को स्पर्श करता है, इसका मतलब वृत्त आपको कहाँ बनाया गया है? अंदर में बनाया गया है, ऐसे वृत्त बनाया गया है, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है आपसे? तो आपसे इसमें पूछा गया है कि ये वृत्त जो होंगे वो क्या होंगे। तो चक्रीय चतुर्भुज तो होगा नहीं, चक्रीय अंदर में होता है। चक्रीय क्या होता है? अंदर में होता है। और चक्रीय चतुर्भुज में आपका सारे के सारे कोना जो है वो टच करता है, तो ये तो होगा नहीं, ये तो गया काम से। अब उसके बाद आपको क्या दिया हुआ है? समानांतर चतुर्भुज है, तो समानांतर का आमने सामने का साइज जो होगा वो आपके, देखो यहाँ पर, हाँ एगो दिमाग तक काम कर रहा है, देखो इधर, देखो इधर, एक दिमाग काम कर रहा है, देखो इधर, ये आमने सामने का भुजा बेटा समान होगा और बराबर भी होगा। ये आपको सम, क्या कहा है, समानांतर चतुर्भुज दिया हुआ है, ठीक है। अब ये भुजा इसके बराबर हो जाएगा टेंजेंट के रूल से, आ, ये आपके इसके बराबर हो जाएगा, आ, इधर वाला ये इसके बराबर हो जाएगा और इधर वाला ये इसके बराबर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा बेटा, तो ये जो दिया हुआ है समचतुर्भुज समलंब हो जाएगा और समचतुर्भुज मेरे ख्याल से जो होना चाहिए वो बेटा आयत हो जाना चाहिए। क्या हो जाना चाहिए? आयत हो जाना चाहिए, बिल्कुल आयत हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है, गौर से देखिएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सही कथन को बताइएगा, जल्दी बताइए। ऐसा ऐसा क्वेश्चन है, क्या कहता है, रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, आए परिमेय संख्या है, रूट फाइव परिमेय संख्या है या नहीं है? नहीं है सर, अपरिमेय संख्या है। काहे? काहे कि नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होता है। रूट फाइव का कोई निश्चित मान नहीं आता है। जैसे रूट टू का one point one, one point four one four two dot dot dot, root three का मान one point seven three two one dot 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 कुछ हो सकता है। तो ये सब अपरिमेय संख्या है। प्रत्येक वास्तविक संख्या एक परिमेय संख्या होता है, तो कहता है कि सही कथन बताइए, प्रत्येक परिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होता है और कहता है एक परिमेय संख्या होता है। यानी आपको दिया हुआ निम्नलिखित में सही कथन बताएं, तो प्रत्येक वास्तविक संख्या परिमेय संख्या हो, आ, वास्तविक संख्या परिमेय संख्या हो, और कहता है प्रत्येक परिमेय संख्या वास्तविक संख्या हो, ये कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। और आपको क्या कहता है, रियल नंबर, रेशनल, इरेशनल, प्रत्येक वास्तविक परिमेय, हाँ, और एक परिमेय संख्या, ये भी गलत है, यानी बी ऑप्शन सही है। बी ऑप्शन क्या है, तो सही ऑप्शन है, ठीक है। मैंने, हाँ सर, मैंने मैं क्लास इग्नोर किया। अगला आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखिएगा। अब आपको लगभग दो तीन क्वेश्चन मेरे पास और है, खत्म कर देता हूं। यदि किसी त्रिभुज में दो कोण बेटा दिया हुआ है पचास और साठ, तो वह किस प्रकार, क्या कह रहा है, तो आपसे पूछा गया है कि वह किस प्रकार का त्रिभुज होगा। तो बेटा आपका दिया हुआ है एक कोण दिया हुआ है पचास और एक कोण दिया हुआ है साठ, तो पचास साठ कितना हो गया एक सौ दस, तो एगो क्या होगा सत्तर होगा। पचास साठ सत्तर, तो पचास साठ सत्तर यानी समद्विबाहु तो होगा नहीं, विषमबाहु हाँ, समबाहु सब कोण बराबर होगा नहीं, समकोण होगा नहीं, कौन सा हो जाएगा तो विषमबाहु हो जाएगा, सारे भुजा अलग। तो बेटा जो छोटा भुजा होगा ना, छोटा कोण के सामने का भुजा भी छोटा होता है, बड़े कोण के सामने का भुजा बड़ा होता है। तो देखिए कोण अलग अलग है तो सारे के भुजा भी अलग अलग होंगे और ये विषमबाहु हो जाएगा, सारे भुजा अलग हो जाएंगे। अब देखिए विजय ने एक किताब पचास रुपया में खरीदा और उसे पचपन रुपया में बेच दिया, यानी S P and loss, profit and loss and discount, profit loss and discount का दो चार क्वेश्चन है। बेटा कहता है पचास रुपया में खरीदा है और पचपन रुपया में बेच दिया है, तो कितना परसेंट का लाभ हुआ? तो बेटा पाँच आ बट्टा पचास आ गुने सौ, यानी दस परसेंट का लाभ हुआ। यह ना हुआ रे, क्या हुआ दस रुपया, यानी दस परसेंट का उसको क्या हुआ लाभ हुआ, दस परसेंट ना। पचास रुपया में खरीदा पचपन में भेजा, तो पचास का दस परसेंट पाँच रुपया उस पर बैठा दिया, तो पाँच रुपया फायदा कमा लिया, तो दस परसेंट का लाभ हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास क्या दिया गया है, एक कुर्सी को एक सौ पैंसठ रुपये में बेचने पर दस परसेंट का लाभ होता है। तो कुर्सी मान लो एक रुपया का था, आ इस पर दस परसेंट बढ़ा दिया, दस बटा सौ किसका, एक्स का। और बेच कितना में दिया, तो एक सौ पैंसठ में बेच दिया। तो इसको इसको कर दो तो ग्यारह एक्स बटा दस बराबर कितना हो गया, तो एक सौ पैंसठ हो गया। तो बेटा एक्स बराबर यहाँ से क्या आ जाएगा, एक सौ पैंसठ आ गुने दस आ बट्टा में ग्यारह, ग्यारह इकाई ग्यारह ग्यारह पच्चीस यानी डेढ़ सौ रुपया। डेढ़ सौ रुपया में खरीदा और दस परसेंट जोड़ दिया तो डेढ़ सौ का दस परसेंट पंद्रह रुपया हो गया, तो एक सौ पैंसठ में बेच दिया, यानी सही बात है। चलिए अगला, किसी वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ होता है, लाभ होता है तो उसे कितने में बेचा जाए ताकि दस परसेंट का नुकसान होगा। तो कुछ नहीं है, पाँच सौ में बेचा जा रहा है ना तो लाभ होता है। मान लो एक्स में खरीदा होगा और पच्चीस परसेंट उसका फायदा ले लिया, तो पच्चीस बटा सौ किसका, तो एक्स का। एक्स का पच्चीस परसेंट क्या किया, वो फायदा ले लिया तो पाँच सौ रुपया में बेच रहा है, तो यहाँ से एक्स निकल जाएगा, चार हो गया तो चार आ एक पाँच हो गया, यानी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो पाँच सौ आ गुने चार आ बट्टा में पाँच, यानी चार सौ रुपया का वस्तु होगा। यानी कितना होगा, तो चार सौ रुपया यानी में वस्तु खरीदा होगा। चार सौ रुपया में खरीदा, पच्चीस परसेंट चार सौ का एक सौ रुपया होगा, पाँच सौ में बेच दिया। अब कहता है कि कितना में बेचेगा तो दस परसेंट का नुकसान होगा, यही ना। तो सौ रुपया है तो दस परसेंट इसमें से घटा दो, सौ चार सौ रुपया का दस परसेंट घटा दो तो दस बटा सौ आ गुने चार सौ यानी चालीस रुपया घटा दीजिएगा तो क्या हो जाएगा भाई, तीन सौ साठ रुपया में बेचेगा तो दस रुपया का नुकसान होगा। कितना में, तो तीन सौ साठ में उसको बेचेगा तो उसको दस परसेंट का नुकसान हो जाएगा। भाई पाँच सौ में बेच रहा था तो कितना फायदा था, पच्चीस परसेंट फायदा था। चार सौ में खरीदा था, चार सौ का पच्चीस परसेंट एक सौ हो जाएगा, चार गो एक सौ या पाँच सौ, चार गो पच्चीस पच्चीस एक सौ हो जाता है, नहीं ये हो गया। तो ये आपको पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है, एक रेडियो को सत्ताईस सौ पचास रुपया में बेचने पर किसी व्यक्ति को दस परसेंट का लाभ होता है, तो वह कितने रुपया में बेचेगा ताकि पंद्रह परसेंट का लाभ होगा। तो सात सौ पचास यानी क्या है, मान लो कि रेडियो एक्स का है और इसको कितना में, तो दस परसेंट प्रॉफिट ले लेता है, किसका, एक्स का, तो आपको सत्ताईस सौ पचास में बेच देता है। तो कितना आ गया भाई, इसको इसको काट दो तो ग्यारह एक्स बटा दस बराबर कितना हो गया, तो सत्ताईस सौ पचास हो गया। तो एक्स बराबर कितना हो गया, सत्ताईस पचास आ बटा ग्यारह आ गुना में दस हो गया। अब ग्यारह से काटिए, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पच्चीस पचपन, जीरो, यानी पच्चीस सौ रुपया में रेडियो खरीदा होगा। अब क्या कहता है, पंद्रह परसेंट लाभ कमाना है, तो पच्चीस सौ रुपया है, आप पंद्रह परसेंट बढ़ जाएगा किसका, तो पच्चीस सौ का पंद्रह परसेंट बढ़ा के ले लेगा, बात खत्म है। यानी पच्चीस सौ ही हो गया, पंद्रह परसेंट बढ़ा दीजिए तो पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस, बारह आ पच्चीस इकाई पच्चीस आ दस पैंतीस आ दो सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर, यानी अट्ठाईस सौ पचहत्तर रुपया में अगर बेचेगा, अट्ठाईस सौ पचहत्तर में बेचेगा तो उसको पंद्रह परसेंट का क्या हो जाएगा, फायदा हो जाएगा। सत्ताईस पचास कैसे तुम लोग निकालता है भाई, इतना सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। बस एक क्वेश्चन और बचा हुआ है, खत्म कर दिया हूं पूरा का पूरा।
किसी वस्तु को 900 रुपया में बेचने से किसी व्यक्ति को 25% का हानि होता है। तो बेटा एक्स था, हानि किया कितना, तो 25% हानि किया किसका, एक्स का, तब वो 900 रुपया में बेच दिया। यानी क्या हो गया, पच्चीस चौका सौ, चार में से एक, चार में से एक गया, यानी थ्री एक्स बटा फोर बराबर क्या हो गया, तो 900 हो गया। तीन से काट दो तो ये 300 आ गया, तो एक्स बराबर कितना हो गया, तो 1200, यानी 1200 रुपया का सामान होगा, 900 में बेच दिया। अब कहता है इस वस्तु को 1600 में बेचने पर कितना का फायदा होगा, तो 1200 रुपया में खरीदा है, 1600 में बेच रहा है, तो प्रॉफिट कितना का हो जाएगा, तो प्रॉफिट बेटा 1600 रुपया में बेचा, 1200 में खरीदा था, तो 400 रुपया का प्रॉफिट हुआ। तो आपको प्रॉफिट परसेंट आपसे पूछ रहा होगा, तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, 400, खरीदा कितना में, 1200 में, 1200 पर निकालते हैं आ गुने 100, यानी ये दूगो शून्य दूगो शून्य चार तीन बारह, एक सौ बट्टा तीन, एक सौ बट्टा तीन, तैंतीस, एक बट्टा तीन परसेंट, इतना का हो जाएगा फायदा। ठीक है, अब आपका अंतिम क्वेश्चन अंतिम चरण में आ चुके हैं। यदि 26 वस्तुओं का क्रय मूल्य 25 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो प्रतिशत लाभ कितना होगा, यह आपको बताना होगा। 26 वस्तुओं का क्रय मूल्य 25 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर होता है, तो आपको कितना लाभ उठाना पड़ेगा या कितना नुकसान करना पड़ेगा, जल्दी बताइए भाई, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अब मैं अब मैं समय लेने वाला नहीं हूं, अब तो समय हो गया। ए बोलो ना, क्या होगा, क्या होगा, 26 माइनस 25 आ बटा कितना हो जाएगा, 25 आ गुने 100। आहा, यही होता है, मैंने पढ़ाया था। 26 वस्तुओं का क्रय मूल्य 25 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर होगा, तो क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य बटा विक्रय मूल्य गुने 100 लाभ या हानि के बराबर हो जाता है। यही फॉर्मूला होता है। तो क्या आ जाएगा, एक बट्टा पच्चीस गुने सौ, कितना आ गया भाई, चार परसेंट। कहीं दिया हुआ है तो मार दीजिएगा, कहीं दिया हुआ है तो मार दीजिएगा। इस प्रकार बेटा आपको मैंने बहुत ही खूबसूरत सा चैप्टर, बहुत ही खूबसूरत और बेहतरीन चैप्टर मैं आपको रिवाइज करवाया। लगभग आपको डेढ़ पौने दो घंटा तो क्लास हो ही गया, लेकिन बेटा बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे। मैंने चार पाँच छः चैप्टर आपको रिवाइज करवा दिया, प्लस आपको सभी टाइप्स के प्रॉब्लम करवा दिए। मैं उम्मीद करता हूं कि एक से डेढ़ घंटा के एपिसोड में एक से एक चीज़ जो मैंने पढ़ाया वो आपके काम में जरूर आएगा, नो डाउट। अब किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो मेरे भाई फटाफट पूछिए। और शाम में याद रखिएगा, आप लोग शाम में काम किए थे, आज हम लोग 300 पार तो कल गए थे, बहुत अच्छी बात है, मैंने देखा भी था उस समय, उस समय क्लास में तो ध्यान नहीं दिए, लेकिन बेटा आज शाम में बच्चे कम नहीं होने चाहिए, याद रखेंगे। आप लोग भी थोड़ा मेहनत करेंगे, ठीक है। मैं जब इतना कर सकता हूं तो आप लोग भी जरूर करेंगे, मुझे उम्मीद है, विश्वास है कि होना भी चाहिए, नो डाउट। बेटा चॉकलेटी बॉय कोई पैसा नहीं लिया जाता है यहाँ, फ्री में क्लास होते हैं, मैंने आपको बता दिया है, 3 टाइम आपको क्लास होते हैं। तो सारे बच्चे बेटा लाइक कर देंगे, एक बार लाइक कीजिएगा, भागिएगा नहीं। आप अगर भागिएगा, मैं भागूंगा तो बेटा बहुत नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो लाइक जरूर करेंगे। और यहाँ से जा रहे हैं तो मैं जो प्रसाद आपको दे रहा हूँ अभी मैं लोड करूँगा सब चीज़। देखो अगर आप लोग शेयर नहीं कीजिएगा, नहीं पढ़िएगा, तो इतना के बाद मुझे लोड करना होता है, ये कीजिए वो कीजिए, बहुत सारे मेहनत करने पड़ते हैं, क्वेश्चन सेट करने पड़ते हैं, डीपीपी दिया जाता है, टेस्ट लिया जाता है, सब में दिमाग खर्च होता है, सब में बिजली नेट सारे चीज़ खर्च होते हैं। मैं आपसे कुछ नहीं लेता हूँ, तो आप लोग बेटा ज़रूर मेहनत कीजिएगा, नो डाउट। चाहे पढ़ लो कहीं से भी पढ़ो, लेकिन पढ़ाई का कद्र करो मेरे भाई, रिजल्ट जरूर लाओ। तो सारे बच्चे शेयर करेंगे और शाम में बेटा 7 बजे 110% सारे बच्चे उपस्थित रहेंगे, नो डाउट की नहीं रहेंगे। शाम में 7 बजे फिर आज फटाफट का सेट आएगा। और जहां तक मैंने कल आपको रिवाइज करवाया है उससे आगे और सारे क्वेश्चंस नए होंगे। PHYSICS CHEMISTRY MATH तीनों से आपका क्वेश्चंस होगा, गजब का क्वेश्चंस होगा। 500 क्वेश्चंस वहां भी लेके आऊंगा, दो ढाई घंटा वहां भी चलेगा। सुबह में 1.5 घंटा पढ़ाई दिए हैं, 1 घंटा 45 अभी पढ़ा दिए, 2.5 घंटा वहां पढ़ाएंगे। 5 से 7 घंटा बेटा जितना चीज़ जलता है ना, तो मेरा एक दिन का बिजली का खर्च आता है 200 रुपया, क्योंकि कमर्शियल यूनिट है, 12-13 रुपये यूनिट से कम होता नहीं है। ये बोर्ड जलते हैं, बहुत बल्ब जलता है, पंखा चलता है, एसी चलते रहता है, लैपटॉप चलते हैं, कैमरा चलते हैं, इतना कुछ चलता है ना, बैटरी चार्ज होता है। हाँ हाँ, तो वो लोग समझ लो कि जो पैसा लेते हैं वो कहते हैं लाइट नहीं है नहीं पढ़ाऊंगा, ये नहीं है वो नहीं करूंगा, ऐसे नहीं है, आज बिजली गिर गया, आज पानी गिर गया, मैं कुछ नहीं लेता हूँ। अगर ये कट जाता है फिर भी जनरेटर चला के पढ़वाता हूँ भाई, जनरेटर चला के पढ़वाता हूँ तो घंटा 2 लीटर, घंटा में 2-3 लीटर वो सोखिए जाता है, और 1 घंटा पढ़ा दिए तो मान लो 300 उधरे मेरा चला गया। फिर भी खैर उसका गम नहीं है, लेकिन आप लोग ईमानदारी से पढ़ेंगे, जितना कहते हैं उतना करेंगे तो बेटा रिजल्ट बहुत बेहतर होगा, नो डाउट। तो चलते हैं, फिर मिलते हैं। तो आप लोग बेटा शेयर जरूर कीजिएगा, मैं बार बार कहता हूँ शेयर कीजिएगा। और इस मंथ में मैं आपको दर्शन करवाऊंगा अपने सारे फैकल्टी और ऑफलाइन के सारे बच्चे से। हाँ बिल्कुल चलाते हैं, 12 का क्लास चलाते हैं मेरे भाई। हाँ चलिए ठीक है। हम्म।